कि देराग जी आपको एक वर कंसेप्ट बता गया पहले जैसे बात कर नहीं आपको पहले कंसेट्ट बता देते हैं कंसेट्ट जड़ा अच्छा रहता है अच्छा रहेगा थोड़ा सा आज सभी जितने भी हमारे पूरे देश में साथ ही है खासतोर से जो अपने आपको हम तो समण कहते हैं मगर वह बहुजन या मूल लिवासी या SC, ST, OBC कहते हैं या दलितिया, सूद्रिया, पिछड़ा जो भी बोलते हैं क्योंकि हम तो बुद्ध के नुई आई हैं तो बुद्ध के प्राची नो पहला जो सब्द है समण उसी को इस्तमाल करते हैं तो आप सब लोगों ने एक कमाल की बात आज देखी होगी कि साहाब का जिनका आठ तारीक की रात को परिनिब्बत हुए थे यानि जो ब्रत से निब्बत हुए थे बहार हुए थे जीवन के ब्रत से उनको नो तारीक को मनाय जाता है बताय जाता है तो यहां आज आपने वाटसेप देखा होगा सारे के सारे कारिक्रम देखे होंगे और कल रात साही कारिक्रम स्टार्ट हो गए और आपने देखा होगा कि देश के हज्जारों और लाखों संग्ठन जो अलग-अलग रहते हैं वो सारे के सारे ही साहाप कासी राम को अपनी विनम्र अपनी अधरांजली अपनी सद्धांजली अपनी विनम्ता अपना आभार जितने भी सब्द हैं सारे के सारे वो प्रिकट कर रहे हैं और सब अपना फोटो भी साथ लगा रहे हैं नाम भी साथ लगा रहे हैं सबी लोग सोचते हैं कि सहाब कासी राम की बड़ी जैजैकार हो रही है और हम भी जैजैकार करने में पीछे ना रहें इसलिए सब ने जैजैकार की है किसी ने नहीं सोचा कि सब ने मिलके सहाब कासी राम की पीठ में चाकू गुसर दिये खूब चाकू मारे और हर नौ तारि सारे के सारे लोग पूरी तरह से जितना भी गद्दारी कर सकते हैं साब कासी राम के नाम पर उतनी गद्दारी आज हुई और अगले साल फिर होगी कैसे होती है क्यों होती है कि महा पुरुस कहके क्या जाता है वो कर क्या रहा है महापुरुस कहता है बहुजन बनाना है महापुरुस कहता है एक साथ रहना है महापुरुस ने पूरी जिंदगी बहुजन समाज बनाने में लगा दी और पूरी जिंदगी सब को इखटा करने में लगा दी और वही लोग जो महापुरुस का नाम ले लेके लड़ने और मनने के लिए त्यार हो जाते हैं वो अपने अलग-अलग संग्ठन और अलग-अलग घर बना कर उस महापुरुस का जलूस निकालते हैं तो खाली फोटो है सुदीर जी आप अन्म्यूट करिए आप म्यूटेड है इसमें करिया जो आइडिलोजी बावा साब ने दिए संगतित रहना है आपने कहा है सब्सक्राइब परिशानी भी होगी क्या यह को अच्छा भी लगेगा यह सारे ही अनम्यूट हो रहा है कि तो है तो यह जो आइडिलोजी बी जाती है जब महाप्रुशोब याडिलोजी दे जाता है जैसे बुद्धनेक आइडिलोजी दी के संग रहना है और संग एक रहना है ज़िए संग संग एक रहना होगे जो इस बात को नहीं कहते कि संग के टुकुडे नहीं हो सकते हैं कि संग के टुकुडे होते हैं तो हम खतम होते हैं हम मारे जाते हैं जब बावा साथ वंबेट कर यह कहके गए कि संग्धित रहो संग्धित रहो संग्धित रहो तो कैसे अलग-अलग लाखो लोग उनका फोटो लगाके जयजय कार करते हैं और क्यों हम उनके साथ में खड़े होते हैं जबकि हम ये जानते हैं कि महापुरुस्ट ने डॉक्टर अमबिटकर ने हमको इकटा होने के लिए कहा है और हमको कहा है कि इकटे रहोगे तो बचोगे तो क्या हम अपनी मौत का जैकारा लगाते हैं क्या हम मरने के लिए लगले होते हैं क्या महापुरुस का मरने के बाद में फोटो लगा कि हम ये बात कहते हैं कि हमने महापुरुस की बात नहीं मानी जो लोगों पर हम आरूप कर यह कह दिया कि महापुरूस को मारना है तो उसके जैजाकारे करो उसकी पूजा करो और हम क्या कर रहे हैं अभी 15 साल नहीं हुए है उस महापुरूस को गए हुए और पंद्रे सो आपने फोटो लगा कि अलगलग संधर मना दियुद के आपको बावा साथ के नाम पे हजारो नहीं होते हैं महापुरूस के लासे कट रही है हम इसी में मारे जा रहे हैं हम नहीं समझपा रहे हैं कि हमारे महापुरूस क्या चाहते हैं हमने फोटो लगा लिया और बस जयकारा कर लिया और एक पषची कट वाली और एक रसीद काट ली और उसके बाद हम अपना अलग-अलग ले जाके दुकान खोल के उसको जस्टिफाइए करने लिए पूरी ताकत लगा देते हैं और ऐसे जस्टिफाइए करते हैं कि हमसे ज्य लिए देया हमारे लिए उसने सफ्ट मी पूरा जिवन वो भी अपना शादी कर सकता है वो भी बच्चे कर उसकता था वब परिवाय चलाता और उसकी इस बात पो तो मानलो कम से कम को जो वह कहता है तो उसके लिए प्रतिज जो सद्धानजली होगी जो नमन होगा उसकी बा समाज है वो विरोधी समाज जब अपने महापुरुस का जयकारा करता है तो सारा समाज एक लाइन में होता है उसका खड़ा हुआ चाहां उसके कितने भी टुकुरे हो और कैसे भी हो वो कभी आवाज तक घञा कर तो सब्सक्राइब को हमार को मारते हो और उनौकी पीठवें चाहती गश्रीस बनाब कर दोकर आदे ना साफ ताशिराम आने वाले हैं ना बुद्ध आने वाले हैं ना पैरियर आने वाले हैं ना जोतिवा फुले आने वाले में जिनका नाम रटते हो जिनका नाम लेते हो उन्होंने कभी अलग अलग संथमी बनाए तो उनका नाम रटने का फाइदा क्या उनके सबकी विचाध खारा भी अलग नहीं है कि यह सेसके कुछल के बाते हो चार संग्धने बनाते हो चाहे बात को सोचने और चाहे वो साफ कासिराम है चाहे जोदिवा फुले है भक्तों से बेड़ा पार नी होता क्योंकि ज्यकारा लगाने से अगर संविधान की धारा हमें हमारा लाव देती तो अब तक हो जाता है मेरा ज्यकारा मत लगाओ अगर तुम्य मुझे बचाना है या मुझ्स से कुछ लेना है तो इकटे हो के आओ तो हमारे लोगों को समझा दिया अरे वई अमारे पास में मैं आमेल नहीं है अरे वह एम पी एमेले की जूरूत ही नहीं है सम्विधान में कहा यह लिखा हुआ है कि MPMLA होगा तब अधिकार बचेगा सम्विधान यह कहता है वीदा पीपल वीदा पीपल जहां होंगे मैं वहां उनकी खिद्मत में हाधिर हूँ मैं वहां उनका लाब करूँगा क्योंकि मैं वीदा पीपल से चलता हूँ हम भारत के लोग से चलता हूँ आप 51% वीदा पीपल एकटे कर दो जो हुकम मेरे आगा जो कोगे मैं आपकी सेवा करूँगा मगर आप तो 85 और 90% हो तो 50% एकटे नहीं हो पारे हो तो इसमें सम्विधान का क्या दोस है सम्विधान क्या करेगा सम्विधान कुछ नहीं कर सकता वह आपकी कोई मतद नहीं क तो आपका सेवाख है मगर उसकी सर्थ है जो आपने बनाई है जो आपने लागू की है जो आपने मानी है कि जिसके पास 50% लोगे उसकी बात मानी जाएगी उसका सम्विधान होगा तो लोग कहते अगर 51% लोग इखटे होगे तो कैसे अधिकार बचेगा अरे भी बचता है अधिकार दो अपरेल को कोई MPMLA आपकी फिर्म में नहीं आया कोई बहुत बड़े बड़े जो एलिट क्लास के लोग थे वो नहीं आए साधरन लोग स्रलकों पर आए सम्विधान ने के लिए कंप पर्शंट पर अगर फेशर्म में जाएंगो सरी आजाएंगी हमारे जो लोग है वह सारी वो क्योंकि बड़ी सोच नहीं है बड़ा काम नहींए और बड़ा काम और है और ढर जानते भी है oppress नो या कोई ंबताएं भी तो नोग पहले हिए कि हम्हारे द्वार रहोगे इसके आका हम रहेंगी कि यहां कोई्यों रहे गए यहां जभी कोई खत्म होगा शोग तो खत्म होगगा कि दूसरा जब क्या था लोग पैसे लेते थे और भाग जाते थे, पैसे लेते थे भाग जाते, पडचियों का धंदा बना दिया, लोगों ने स लेना है, कोई building के नाम पर ले रहा है, कोई किसी चीज़ के नाम पर ले ले रहा है, लोग परिशान होगे, पैसे दे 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 और रिजल्ट नहीं आया तो वीद़ा पिपल कहता है कि पॉब्लिक से कभी जिंदगी में पैसे लेंगे यह नहीं चाहे कुछ हो जाए क्यों नहीं लेंगे लोग कैते काम किसे चलाूँगे अरे क्या काम करना है हमने क्या फैक्ट्री खुल नहीं है हमने क्या जमीने खेद नहीं है गौत्म सब्सक्राइब करें दुनिया वर्गी वह एक्सराइज जो गौश्वर्मेंट आप इंडिया को करनी चाहिए जो संग को भारत गणराजे संगों करना चाहिए हम क्यों उनमें जाए और लोग कहते हैं इनको एक्टो सिटीज को पहले समालना चाहिए अरे भाई एकटो सिटी होती है जब आप इखटे नहीं होते आप आज इखटे हो जाएए आज आपकी शिटीज बंद हो जाएगी आपकी बताणा बंद हो जाएगी आपके उपर Again-9 हैं चाहे पetill it Ensuite चाहे वह किसी किसान के उपर हैंक है मजदूर के उपर है जो लोग इखटे रहते हैं वह त्याचार करते हैं उन पर होता नहीं है तो कितना आसान तरीका है एकटा होना है तो आपकी सब चोटी-चोटी समस्या निकल जाएगी, सारी बाहर हो जाएगी, होनी बंद हो जाएगी, तो लोग कहते हैं, अब हम आर्थिक काम करेंगे, आर्थिक, अब हम लोगों को, क्योंकि हमने बिजनिस नहीं किया, अरे बिजनिस किया, सुक के समय में सारा बिजनिस हम ही करते थे, भ पैसा आएगा नि चुड़ेगा जब समाज की पास पैसा ही नहीं है तो सो लोगो का पैसा बड़ोगे चाल लोगों को दो तो इस आपका से पैसा आएगा देश से पैसा आएगा अभर्नेंट ओछेश से वह आएगा था क्योंकि जो बजट होता बोलकिना अपको देरा पड़ेगा आप मेहगाई में मारे जाओगे तो कितना आसान तरीका है कहां लड़ते हैं सेज रोब मिल जाए बीस car मिल जाए पचास मिल जाए नहीं मिले तो हमीं कहत्ता कर लोगे हमारे समाज के पास पर चार नौक्रीं हैं चार खता करके आजाओगे तो लोग कहते हैं कि समस्थ्य आ हम इपनी universe खोलोगे कितनी कोलोगे आप कितने सोफ तो लोगों के लिए कि लिए पर लाक के बरावर कहां से खोलोगे आपके पास पैसा नहीं है दर और इंडिया कर सकते इस काम को और गौर्रमेंट ऑफ इंडिया में सम्धान यह कहता है इक खटे हो के तो आओ मेरे आगा मैं खत्रे में नहीं हूं खत्रे में तो आप भी ले लिए अभी नो बजे नो बज़ के 36 मिनट पर आप इखटे हो जाओ नो बज़ के 37 मिनट पर और इस पास हो जाएगा आपके फिर फिर में कि आज के बाद में यह चीजा आपको मिलेंगी कौन मैंने करता है मगर यह तब तक ही है जब तक सम्विधान है अगर यह सम्विधान की विवस्ता खतम हो गई और यहां आप तो और यह राजारी हो जाना फिर नहीं राजा नहीं पूसता फिर आ नहीं हो जाएर कोई नहीं हो जा네 लाजा के हैं तो कुछ और विधान लागो होता है इसलिए यह सारी चीजें जितने भी हैं यह महापुर्स ने बताई हुई है जब महापुर्स का दिना आता है तो आपको संकल करना चाहिए कि आज के बाद हम सारे संग्ठों से निवदन करते हैं कि सारे संग्ठों एक हो लोग हैं जिनको बहुत ज्यादा गुलाम और मांसी गुलाम बना रखाया भक्त बना रखाया वह अपोज करेंगे आपका क्योंकि उनकी बुद्धी बड़ी च्छोटी है उनको खत्रा महसूस नहीं होता उनको दिखाई नहीं देता कि अब हम मरने वाले हैं खतम होने वाल उनको बहुत छोटा दिखाई देता उनका चस्मा बहुत चोटा है उनको तूर तक नहीं दिखाई देता कि 30 साल बाद यहां मशीने आ जाएंगी तो आप तो जो काम आप करते हैं वो कर नहीं पाओगे मशीने अभी भी आ रही है जो 10 आदमी और 20 आदमी का अकिला काम करती है करोगे क्या जमीने है नहीं दुकान है नहीं इंडिस्टी है नहीं क्या करोगे काम क्या करोगे जब काम नहीं करोगे तो खाओगे क्या या तो क्रिमिनल बनोगे और या फिर डिप्रेस्ट में आगे आतमत्या करोगे दो काम में से एक करोगे तो बच्चों को कैसे बचा तो नेचर जुन्ड में बसती है आदमी जुन्ड में बसता है जानवर जुन्ड में बसते हैं यहां तक कि शेर जैसा जो आदमी है तो हमें इतनी समझतो आनी چाहिए प्रक्रति से कि हमको बचना है तो रहना और इक नियुक्ट हम वाले लोग उनको जोड़े नमस्तार करके कहा देनहाँ जब हम बच जाये तब आजाना अपस में जिंदा रहोगे तो अपना एहम दखाते रहते रहना जिंदे रहोगे तब द खत्रा है एक्जिस्टेंस की सवारी आ रही है जो लोग अच्छे पढ़ लेके जानकार वो जानते हैं कि उस दुनिया के अंदर जो लोग अलग ठलक रहे हैं जिनके समाज बिखर गए हैं वो लोग उनकी जड़े और नसले खतम हो गई हैं और किसी कर बचेगी तो गुलाम र खत्रा ही अरे जब इखटना ही करना है जो इखरा जायो हमें बता हangen है है यह संद्र है यह पूरे सब सब्कों अपना स्विल मानता है तो बही अलग अलग ख्यों बना रहे हो इसमें को सी जमख पूजि आ रही है पैसा हम किसी लेते नहीं नहीं यहां कोई है नहीं सिर्फ इखटे ही तो औरे इसमें भी आफ़त आ रही है क्या इसमें भी दिमाग लगाने जो थे क्या तो भाईया आप बनालो हम आपके साथ आ जाएंगे कुस्तों करो यह बच्चों को बचाने का कोई रास्ता तो निकालो कुछ तो सोचो बभी द माग दिया है बबावा साहब ने तो इसका इसमाल दो करो यह कब तक भकती करोगे कब्तव पूजा करते रोगे कब तक मuhembती जलाते रोगे जला लेना अगर बच्चे बच्चे बच्ची जह लेना नभी तो बचने का नमबर है इसलिए वीदा पीपल बार बर कहता है। प्लावरेजुज़े हैं, वहान हमां बुचे각िते द्नित द्वाट एंसे जिंदा रहना कि इतनी सी बात है इतनी सी बात को समझने के निया प्रकति से समझना चाहिए धन्यवाद थेंक यू शुदीर जी माइक खुलो अपना परियार साथ साथू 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 सुदीर जी बहुत अच्छा साथू साथू ठीक परियार साथू है जल्दी पिस देखुल कर देहें है। प्सका आरें कि इस समें लबक बत्तिसमें साथी हमाया जोड़ चुके हैं प्रकास जी तो पचास के लब हो जाए फिर इंट्रोडशन शुरू कर दीजिए पचास के प्रेंबल करा के फिर स्टार्ट अच्छ अच्छ जो नए साथीं का इंट्रूशन आप शुरू कर दिए अहां मैं देख रहा हूं कौन कौन है अगा नए साथी में साथ यह मुक्रेश कुमाजी जुड़े हुए है कि प्रकेश कुमाजी प्रकेश कुमाजी में प्रेचा दिए संकर लाल के नाम से एक लोग जुड़े हुए है तो संकर लाल जी के नाम से क्या मेरी आवाज आरी यह नहीं आ रही है प्रकाट जी अलो नम बुद्द्र आत्स अवीकों पारे मेरी वाज आप बिलकुर सर्व बहुत मद्रवास नहीं आपके आरिक रोल ला हूं यह बेसिकली मैं अलीगर से हूं लेकिन अभी मैं नासिक में हूं और यहां मैं एजे इंजीनियर एक कंपनी में प्राइबेट कंपनी है उसमें लगा हुआ हूं जी तो आज मैंने जी अभी पहली बार आपने जम जोन किया ना जी आपने पहली बार जोन किया ना हां फरस्ट टाइम सब्सक्राइब अपना मोबाइल नंबर बता दिएगा मेरा मोबाइल नंबर है 98109 डबल टू बन नाइन टू आप जुड़े रहेगा ठीक है तो आपको काफी चीज़े समझने आएगी आपको लिंक सब कहां से मिला है यह डॉक्टर मेडम है उन्होंने दिया था मेरे को ऐसे अच्छा चाइब चलिए आपकी वीडियो ने खुशती है सर जी वीडियो वीडियो और अस्ति है सर गया हलो आपकी वीडियो और अस्ति है सर गया हां हां बलकुल एक मट जी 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 बहुत बहुत धन्यवाद आप जुड़े रहेगा और फिर साही चीज़ सुनिएगा सर ठीक है और नौ बजी हमारी कंसेप्ट को अपताया जाएगा जुड़े रहेगा थन्यवाद सर इसके बाद अरुन कुमार जी जो है हमारे साथी जो जुड़े हुए है वह अपना परचे दें सर अरुन कुमार जी इन्होंने हैंड रेस का रखा है सर आपके अवाई नहीं आ रही है हमें अवाई नहीं आ रही है सर अरुन कुमार जी अवाई नहीं आ रही है मिरी आक पास चलिए कोई नहीं बिजल अच्छमी जी हां जी जी मैं आज ही जोइन है मैं यूट्ब से देखके मैंने लिंक कोशिश की नंबर से लेकिन किसे ने नी दिया फिर मैंने सुधीर जी से रिक्वेस्ट डी यूट्यूब्से इन्होंने लिंक चेर कया तब मैं जोड़ पाई हूं आज जी मैं मैं जोकुर राजस्थान से हूँ और मैं संट्र गोर्मेंट में एकाउंटेट के पत्पर हूँ मैं मैं पोस्ट आफिस पीमजी आप जुड़े है मैं आप अभी जो नोजे कंसेप्ट होगा तो उसको आप सुनिएगा फिर आपको क्यों चीज समझ में जाएगी कि ये संद्ध कैसे बनाओ क्या इसमें क्या काम हो रहे ठीक है मैं मैं अपना मुवाइल नमबर जो है चैट बॉक्स में डाल देता हूं अगले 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 साथी है योगंदर जी आगया क्या आप जे योगंदर जी तो योगंदर जी यह है योगंदर जी आपका ही आज है अजय कुमार राना जी अजय कुमार राना जी अजय कुमार राना जी के नाम से जुड़े हुए है जी अगला नाम है डॉक्टर सुबेदार जी अगर मेरी आवाज सुनने हो तो इस अपना डॉक्टर सुबेदार जी खाइच बीज़े अजय किया है फिर ओने अजय को किया है इसल्द कुमार जी अगर मेरी आवा जारे तो प्ना डॉक्टर सांडी कि लिए बोले हैं आज जय बिम्स आघी देसाप इस अडु में राजंदर बल्लिया आउं सर इ आध इससे जय बिनमभुद्धा मैं डॉक्टर स्वामी बोलना हूं सर नोस्त वेलकम बहुत बहुत धन्यवाद सर अब बोलिये सर बोलिये मैं दक्तर स्वामी बोला हूं बोलिये सर अपना परिचर दीजिए मैं डाक्टर राजंद्र कुमार राम एसोसियेट प्रोफेसर एजुकेशन फेकल्टी सतीश्चंद्र पीजी कालेज बलिया उतर प्रदेश्टर के रहां उतर हूं आज के संदर्म में समाज बिभीन प्रकार के धार्मिक जाती आर्थी समताओं से खीरता जा रहा है इसमें जब तक हमारा समाज बहुजन समाज एक साथ नहीं खड़ा होगा तो आने वाली परिस्थितियां और फायावा होती जा रहे हैं जितने हम बिखरेंगे उतने अधिक हम पूटेंगे स्लोगन है एक साथ रहिए जूड़के रहिए कदम आगे बढ़ाइए आज के परिवेस में आज के दौर में या अब परिहारे ही नहीं एक तरह से का दिए कि महत्पूर्ण कदम बन गया है संब शहार आठी बुफ से सब् computing हो या आर्थी की वह से दूरबल बहते तो है अंथ को चाहिए इस मंच से चाहिए या अपने समाज को चाहिए कि सभू को एक साथ लेकर कर शले सलगा विशाथ लगए साथ रहें सभी जदी एक साथ रहेंगे तब जा करके हम अपने समाज को आगे की तरफ ले जा पाएंगे जो हमारे पुर्वज पिरियार साहब से लेकर करके सभी लोगों ने एक ही कहा है कि एक जुट रही है तभी हम आगे बढ़ पाएंगे जहां अपने आप में थोड़ा सा भी दुराव के इस्तीति करेंगे समाज से पिछड्ने के सिटिति करेंगे कि एक साथ रहेंगे सभी लोग शुखी रहेंगे सभी लोग संपन रहेंगे सभी लोग को विकास का उसर मिलेगा कोई उंगली दिखाने के कसाहस नहीं करेगा तोड़ने की दो बात ही अलग अच्छा नमों बुदाय जैभीम सर अपना अपना नमबर चैट बोक में दाग देना है अब मैं लगतार जुड़े रहता हूं सर हमेशा जुड़ता हूं प्रति दिन बीच में पिस दिन गया तो गया था आप आए शर आपको बहुत-बहुत स्वाधु बाद सर मैं लगतार जुड़े रहता हूं सर बिलकुल सर बिलकुल मोस्ट वेलकम साथ आया चला हूं में जी सर थेंक यू योगें जी जी सर देखिए अब क्रियम मेरे कोई साथी हमारे अविलेल होंगे तो बुलवाले जी क्योंकि अब 50 प्लस साथी हमारे बीच में हो गए हैं आए ठीक देख किसी को बढ़ा लिए दोक्तर स्वामी जी दोक्तर स्वामी जी जी सर जी आज की लिए प्रस्तावन है आप भी करेंगे तो ओके सर ओके मैं कर दे रहा हूं कि अग्यों कि मेरी आवाज जा रही है ना यहां सर यह भारत के शमिधान के उदेश्य का हम भारत के लोग भारत को एक शंपून प्रभुत्य शंपन समाजबादी धर्म निर्पेक्ष लोक्त अंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरीकों को समाजिक आर्थिक और राजनैतिक न्याय विचार अभिव्यक्ति विश्वास धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रतिष्टा और आउसर की समताप्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दिल संकल्प होकर अपनी इस सम्विधान सबाब में आज दिनांग 26 नॉंबर 1949 1949 1949 को इतत द्वारा इस सम्विधान को अंगिकृत अधिन्यमित और आत्मारपित करते हैं जय सम्विधान जय भीम जय भारत अधिक्यू स्थेंक्यू आपका बहुत दन्यवाकत अग्रा नाम है राजकुमार ओतोराज राजकुमार की हैं ओतोराजी की नाम से इस प्रिप्याय अपना परिश्य दे राजकुमार जी राजकुमार दोसर राजकुमार जी नाम बुदाय जय भीम सरको जी जय भारत मैं राजकुमार उश्य ट्रॉंटो कनेड़ा से हूं और मैं आपको आज पहले सुनना चाहता हूं आप बैस जंडा हो देखें क्या बाद चल रही है कुछ समझें थोड़ा और बाद में दो च पहले भी एक दो दफा जुड़ा हूं इस मीडिंग में प्रॉल्म वीकडेज की होती है जब आप लोग बंडेज टू फ्राइडे करते हैं तो वो जो टाइम आपका है वो हमारे काम से कॉंफलिक्ट करता है तो इसलिए वो जोईन नहीं कर पते हैं अभी डे मगर सेरड़े संडे तो ख़ी वोते हैं तो उसके मिंगों करते हैं तो मैं चाहूंगा आज कि के इंठ्रिमेशन आपके साथ आगे चलके शियर करें तो अभी मैं आपको सुनूँगा पूरी मीटिंग में आपके साथ ब्मकर करो ग sunt प्रश्टी चेर्मेन हूं पहली बार मैं अपना परिचे दे रहा हूं उसके पहले एक दो बार जुड़ा था लेकिन समय के कारण में ज्यादा रही नहीं सका आज सोच लिया कि पुरा टाइम आपके साथ में बीताने का तो अभी द्रमकाई काम करते हैं खिलाल अभी दो-चार दिन पहले ही हम लोग गये थे लडाक में हमारा ब्रांच बगेरे ओपन करके आये हैं तो अच्छा तंग से ह है आपका यह करे इनका वीडियो अग爵 सुनते रहता हूं मुझे बहुत अच्छा लगता है अंच्छे ज्ञानी व्यक्ती है तो ऐसे ग्नारे हमारा होग ये होता है छाए दूसरे से तो अच्छा लगता है मुझे और सभी लोग यहां जो ब्सक्राइब अगरे रखते हैं है वह सुनके मुझे बहुत अचा लगता और अभी अईसा मुझे विश्वास है जो एक जपना तो मैं बोल सकते हैं क्योंकि तो वह अपने को अभी पुरा होने में अभी कर सकते हैं हम लोग क्यूंकि अभी लोग जूट रहे हैं बहुत जूट रहे हैं और अब अच्छा चिन है कि हम लोग अभी ये पुरा भारत को बोधमी कर सके और उसमें हमारा एक सब्सक्राइब करें नमोग जाय जाइब अपना नंबर चैनल को डालता है अधाल ये अगलना में दोक्र सांजी दोक्र सांजी अगर बेरी आवाज़ा जबना है कि इस सब्सक्राइब अधाल में मैं मैं दॉठर प्रेंटा कर सब्सक्राइब मैं में ड़क्र प्रेशांट तर्टी क्शांग है अ कि अ में इसें मेडिकल ओफिसर कशकशे पत पर हूं कर आप दो अ क्लें पर आप या लखना पूंट्य रखनाव कि यथी क। पहले बार से हैं या पहले पूटिक है आप पहली बार ने आप जुड़ा हो डॉक्टर स्वामी सर के उसको नों नहीं मुझे लिंक दिया था जुड़ने की बताया गया था कि हम बहुत प्रेश्ची बाते हैं जुड़िए इंसे मैं उन्हीं के साथ ही उन्हीं के अंदर में ही काम पर कुछा है आप जुड़े हैं जुड़े हैं अपने ताचों के जुड़े लगेगा एकिन सर्थ हां? हां, धांक यू, धांक यू, धांक यू, धांक यू ang, धांक यू, धांक यू, भ्ड़़्क्पवेड कॉट़ीघ्म जूदे रहिएगा अगले नामे वीमार सिखा वीमार सिखा के नाम से है कोई वीमार सिखा को हमने आज जोड़ा है सारनाच से हो सारनाच से जी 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 सर आवाज मेरी जा रही है आप सब्सक्राइब नवबुद्धा जबी आपके बाद मेरी आवाज जा रही है आपके बाद मेरी आवाज जा रही है और सर मैं बोधी सब्सक्राइब डॉक्टर भीम्रा अमबेटकर जी के मिशन को आगे बढ़ाती हूं और मेरी वो पॉलिफ्यकेशन है भी थडियर यह सर मेरा पर्चे आपके आवाज आपको किसने जोड़ा है बेटू आपको किसने जोड़ा है मुझे जोड़ा है मुझे पुलिफ्यकेशन में सुनिया आप ठीक है आगे जोटरी आपना नंबर चैट्व में डाल दीजिए जी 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 सर बहुत बहुत सादुए सर आप तभी को पुनने नमो गुद्धाए जबिए तेंक्यू तेंक्यू यहारां कोली जी अगर मेरी आवाज आपना माइक जी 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 फिलैक्सी जेपोर किलैक्सी जेपोर से पुड़े हमारे भीच कोई तरह मेरी आवाज आ रही हो तो अकड़ आपना माइक कीजिए किलैक्सी जेपोर प्लस के नाम पे एमराज भारत्य जी ये इम्राज भार्तिय जी युगंदर जी एक हैंडेस है राकेश कुमार के नाम से अब अब लिए अब लाकेश कुमार जी बेरी अवाज आ रहे तो उपनी आम वाइक नूस कीचे सर जैवीं नमाब दाशर जी लुए अब यह वाज आ रहे कि आपको मेरी हाँ बेल्कु यह रहे हैं थे अब आका बोलिये हैं तर मैं इधर अम्रहाद से बिलाव करता हूं अच्छ चाहिए इससे कल भी जुला था मिटिंग इस एक गुरूप है हमारा अभीनव एस्टी गुरूप है है इनके हमारे सामिल वह भी मैंने देखे थे मिटिंग मीं है जैविर सिंग्जी गुणी है निर्देशी है बहुत सारे लोग है अम्रोहाद से बहुत सारे लोग है हाँ जी हाँ जी तो वह हम इसी के दो इनी के द्वारा जुड़े हुए है लिंक आपको मिलता रहेगा और जुड़िए और जुड़िए भी अपना नंबर फिर्मा तो पचास लोगा लिंक भेशता हूं रोज बहुत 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 दिन्नेवाद आत्पा ये मिशन का काम ले लेकिन हमारे समाच के लोग ऐसे हैं कि अब इस चीज पर ध्यान ने देते हैं नहीं बात यह है थोड़ी कोई नहीं कोई नहीं आप अपना काम करते हैं ठीक है सब्सक्राइब हैं कि अगर मेरी अवाज आ इस माइक अपना मिट कीजिए सर अपना परिश्य देंग वीर्तिं वीर्तिंग जी एमराज भार्तिय जी एमराज भार्तिय जी तुमेर पंचकुला से हैं सुमेर जी सुमेर जी हैं पंचकुला से सुमेर सर अगर मेरी अवाज आ रहे सब्सक्राइब कीजिए सर सुमेर जी दोक्टर संजय जी दोक्टर संजय जी ने साती अपने जुड़ेब ने साती याराम कौली महारे जुड़ेवें हैं याराम कौली जी जी नमस्कार सुर कि अमार्व को पूल रहा हूं सर नमस्कार मेरी वाज आ रहिए कि सर किलिए आरहिए है पिभलिसर आसर अधर नाम सियर उपली यह जो पर कारियत हूं राजिस्थान से बिलों करता हूं है और मैं वीदा प्यूपल में इसो कर भी हूं और मैं मैं से कंट्टिनु जुड़ा रहता हूं इस यह सर डेली जुड़ते रहिए और जो अपने साथ हैं उनकों पी जोड़ते रहिए और पूरे समय परीज़ इस जी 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 है अंजु रानी अंजु रानी अगर मेरी अवाज अपना परिच्छत दें आपका अंजु जी सर शशे सिंग मेरा नाम है अब आपने कहा आप सबका बहुत धन्यवाद सर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि हम लोग संगटित हो रहे हैं और इसी प्रकार हम अपने अधिकार पाएंगे आज का दिन तो हमारे लिए बहुत विशेस है और हम ऐसे महापुर्शों को सद्धाय व्याद रखना चाहिए उनकी बातों दूंस्वर दोल्टेना कि जी बिलकुश करिये महिम जो भी जो बी मिलने वाले हों जहां भी अपने जो इसने भाग、 मह विखिझोदीर हो कि अपना माइक करूं लेकिन कई कार्णों से कई यह हमारे साथ की मिटिंग है यह हम सब सब्सक्राइब करते हैं लेकिन कई कार्णों से जुन नहीं पाते हैं लेकिन सब्सक्राइब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जो हम नहीं कर पाये जबकि मैं भी चाहता हूं मैं करूँ सब्सक्राइब कर रहें लेकिन बीजिवाख कानु से तर बहुत… बहुत बहुत सुक्रिया मुलागात हुई है आपसे अरे सार मेरे लिए दो सोभाग्य की बात है कि मुझे इतना अच्छा प्लेट पुल्या जी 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 बरेली में फिलों कोंता सर बेहडी है बेहडी बेहडी सर किछा उत्रहण से लगा हुआ साथ विजनोर में जो मैं बिजनोर मेरे और सब बस सर आप तो जान रही है टांसफर होता रहता है जे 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 जारसर बैरि नाइस सरे सरव वेलकम सर Намस्कार जणिशन सुलानीया दले सुलानैं आही है एक कि अपना मैक आंद αναफिट favored श्यिआ 조 ए लक्समंघी लक्षमन जी अगर मेरी आवाज आरी तो आई आए आपका हैंटे जे माइक अनूटी जी अपना सर लक्षमन जी हलो हादी सर सुनानिय जी यास सर जी बोले जिने जी हलो जी सर बोले आवाज आरी आपकी यास सर अवाज आ जारी हैलो सर अगे आवा जारी आपकी आवाज आरी आ जारी जारी इंए पर रिप्रेत्य आपना अच्छा दिने चन्द हो सर अलुवर जिले से और अच्छा अलुवर के आप या सर या काम कर रहे हैं और पूरा प्रसेद्द गिजिए इसने आपको जोड़ा है तर बियसद्वर सिंग करना हुआ है लिंक का से मिला आपको लिंक कहां से मिला है आपको किसने जोड़ा आपको लिंक सर हमारे बनोकर से जैयन साव है उन्होंनों जोड़ा है मेरे अच्छो आपको का का से वीधा अपिसल में और रोज जोड़िए ठीक है और जोड़िये सुनिए पूरे समय में बने रही है ठीक है सर्थ अपना नमबर टेंगा अपना अपना इस्तान ओ नमबर यहसार ठीक है तैंक यू अपना माई करें प्रूंट पीजिए अपना माई कर लक्टमन जी यह जो कि पंए हमारे बीच में पंच्शूला से सुमेर आए अपना परेशी दें सुमेर सर्व कि पीरसिंग आनंज जी हमारे बीच जुड़े में है कि पीर सिंग जी डॉक्टर संजय जी जो प्रसंजे सर दोक्टर रवी भार्थी जी जी सर सर नमगुद्द जैवीम सर अपना पड़िए सर मैं डॉक्टर रवी भार्थी सर यहां महानलाल गन सीएसी पर पोस्टिड हूं और मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट पर मेडिकल ऑफिसर कम्मुटी हेल्थ से सर अइरवेद में अंडी पेचिडिए उन्हीं और डॉक्टर स्वामी सर ने अब जी सर कि अपने सभी साथियों को वी द पीपिल संग से जोड़ें आपसे मुझे बहुत उमीद है सर बिलकुल बिलकुल सर आप लोग अपना नंबर दे दीजिये क्योंकि मैं भी लखनौ से हूँ और मैं भी मेटिकल देपार्टमेंट में हूँ नंबर डाल देंगे अपना सेवन ने जिरो फाइव बड़ अच्छा लग रहा है लखनौ कि करी सारे लोग हो गए हैं जी मैं सेवन ने जिरो फाइव जी वन फाइव प्री एट फाइफ फॉर प्रीएट फाइफ फॉर ठीक में बहुत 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 बात करूंगा जी धन्यवाद बहुत वगत वगत में आज इन्टर्नेशनल लाइव जी भी आ चुके है जैबिम नमगद्दाए साथ जैबिम नमगद्दाए साथ योगेंदर जी योगेंदर साथ यह राजेश 맞는 गूरजर और मोले साब है यहत्माल महरास्ट उनको परिजय के लिए पुलाइंगे महरास्ट तक überall यजालजर साथ जैबिम सार जैबिम जैबिम अमोल इंगete शाय है अमोल इंगोले जी अमोल इंगोले अन्मूट कीजिए अमोल जी एक एन्डेज भी है जैबिम सार नमो बुदा है जैबिम सार अमोल जी बोलिये अब बोले अपना परिच्छे दीजिए क्या है ने सर, हलो क्या करते हैं आप अपना परिच्छे दीजिए है हलो जैबिम नमो बुदा है जैबिम क्या करते हैं अब बता ही है क्या करते हैं क्या है है हुआ है राजेश गूर्जर साथ राजेश गूर्जर कि अधिक है योगादर सार प्लीज कंडिए हमारे बीच जल्वान जी है न्यॉक्ति डॉक्टर आजे जल्वान जी मैडम अंजूरानी मेरिट से इन्होंने हाथ रेज़ कर रखा है इनको ले लीजिए फिर उसके बाद मैं आपने इंट्रेक्शन फिर दे रहता हूं बहुत बहुत साथ क्यों को मुझे जैसे हर रोज यहां जुड़ने से बहुत अच्छा लगता है अपने ही समाज के साथ और सभी भाईयों को और बहनों को बहुत-बहुत सादुवाद मैं यहां नियॉवर्क से हर रोज जुड़ने कोशिश करता हूं और यहां पर आज भी लोगों को जुड़ने की कोशिश कर रहा हूं और यह वी द पीपल के माध्यम से हम लोग यहां पर इक खटा हो रहे हैं बहुत सारे अंबेट कराइट ग्रूप्स हैं बहुत सारे लोग हैं अभी एक All India अंबेट कराइट ग्रूप् और बहुत बहुत लोग हैं उसमें उनों को बीच बीच में आते हैं लोगों से मिलते हैं और वहां पर मैलाएं बहुत इंटरेस्ट दिखाती हैं जो है यहां पर जितनी भी बाते सुनते हैं वो सब लोग बहुत उत्साहित होते हैं और धन्यवाद आप सभी के साथ जुड पूंद को पूंद के पारें बताईए और अपना इंट्रोटेशन में दीडिए जी मैं मैं सर एके सिंग जनपस संभल चंदोशी से हूं और एक इंट्रकॉलिज में मैं लक्षिरा रहूं वीदा पीपल से पिछले साड़े तीन महिने से जोड़ा हूं पर खोशिश करता हूं लोगों को जोड़ने की इसका जो संग का जो अदेश है उसे देश को पुरा करने का मैं पुरियास करता हूं लोगों को जोड़ने का पुरियास करता हूं बस यही कह करके मैं अपनी बात स जैवीन नमोता है जैवीन सर बहुत बहुत धन्यवाब प्रेम मासुल्टी हमारे प्रेम मासुल्टी तर मेरी आवाज आरी हो तो अपमा माइक दमील कीजिए सर वेंदर जी आपकी ना माइक की खड़ी आवाज कम है प्रेम मासुल्टी हमारे प्रेम मासुल्टी हमारे प्रेम में है कांचन वीर माम भी है कांचन वीर में अपनों परिचे दीजिए मैं कांचन वीर महाराष्ट से विश्व शांती दूठ फाउंडेशन और करांती जोती संस्ता की तरफ से मैं महिला और बच्चों के लिए कारे करती हूं और अभी अगले महिने से हम एक प्रोजेक्ट लिया है बड़ा जो कि धम्मक धम्मका कारे करने के लिए हैं जो कि पता सकती हूं और मैंडम एक मिनेजरा कांचन वीर जी जी मैं मैंडम महिलाई स्पेसल है दस तारिक और मैंडम के जी पापा जी जो महिलाई आपके साथ हूं इको घल जोड़िएगा जरूर जी जरूर जरूर मैं जी थैंक यू थैंक यू जी पापा जी आ जैविन नहों बुद्दाए कैसे हैं आप मैं बहुत अच्छा हूं थोड़ा वी दी पीपल कंसेप्ट के बारे में भी बोले ना जी वी दी पीपल कंसेप्ट बहुत अच्छी है और आगे बढ़ेगी जैसे कि हमें प्रयत्न करने में पीछे नहीं रहना चाहिए हमने कल भी 10-15 लोगों को लिंक भेजी थ लोगों को अच्छा लगेगा हूं कहां है अगया तो यह कंसेप्ट बहुत अच्छा है लेकिन आगे बढ़ने के लिए हमें कुछ योजनाओं की भी जरूरत पड़ेगी जैसे कि हमारा संगतन अभी आगे बढ़ रहा है तो कहीं हम फिजिकली भी मिलें एक आत बार कारेशाला लें ताकि हमारे उत्रिश के बारे में सब को अच्छे से पता चलें कि कि इस तारेशाला उस बारे में हम ठराव पास करके उसको अमल में ला सकते हैं जैसे कि हम अभी यहां पर जो बना रहे हैं तो रमेश कटके सर जी हमें पूरी तरह से कोशिश कर रहे हमें सहयोग करने की तो हर राज्य में इस तरह के अगर सेंटर बन जाते हैं तो मीटिंग्स के लिए कारेश इसमें एक बढ़ा होना ज्यादा मेहत्वपूर्ण है तो वीडियो को हमें तो गाव गाव के लोगों को भी इसके साथ जोड़ना चाहिए क्योंकि जैसे कि हमारी भूमी जो है हम जो जीते हैं तो वो किसानों के भरोसे शिक्षक और विद्यारती और सैनिक यह सब लोग हमारे साथ जूड़ने चाहिए ताकि यह सब जो लोग जूड़ेंगे तो इनकी समस्याओं का हमें पता चलेगा इनको क्या जरूरत है उनका भी पता चलेगा तो उस दिशा में हम कार्य कर सकते हैं क्योंकि कार्य करता भी तै हमा आगे बढ़ पाएगा और जीवन में सब लोग उतार पाएंगे तो हर गाव में अगर कार्य करता हो तैयार हो जाते हैं तो वह जिम्मेदारी वहां की संभाल ले यू आवर अगर जिम्मेदारी संभाल ले तो जो चोटे बच्चे हैं उनके उपर भी अच्छे से संसका हो जाएंगे अगर शाम को एक घंटा भी अगर बैटते सब लोग उसमें चर्चा भी हो सकते हैं जैसे कि सामाजिक है राजनितिक है तो किसको क्या जरूरत है जैसे कि समझे बच्चा एक दसवी में पड़ा है बारवी में पड़ा है वो पास हो गया लेकिन उसे पता नहीं होता है कि किस मारग से जाए आगे क्या पढ़ाई करें तो बच्चे क्या करते हैं डारेक्ली ग्रामीन भाग के बच्चे फस्टीर को करते हैं और पढ़ते हैं पढ़ते रहते हैं और बागी कुछ कर नहीं पातें और फिर निराशा उसके आजाते हैं तो बच्च अगर बीप करें कंचन वीर जी एक मिनट थोड़ा नए साथी जुड़ रहे हैं बाहर से आज इंटर्नेशनल स्पेशल है थोड़ा सा वो देखें डोक्टर राजे जलवान जी एक युएस से जुड़े हैं साथी जो है ना उनका आप कराएं थोड़ा इंट्रोडेक्शन जग्दीश बानकर है एक राजे जलवान जी आप थोड़ा देखना जग्दीश बानकर जग्दीश बानकर जी आईए आप अपना इंट्रोड़क्शन दीजे आप मेरा नाम जग्दीश बानकर मैं डालस युएस से में रहता हूँ मैंने दो हफ्के पहले भी जॉइन किया थ तो हम अपने एक अगनाजेशन चलाते हैं और बैसिकली अगनाजेशन का नाम है अमड़क्राइट गुद्धिस्ट असोशेशन आप टेकसा और इस आसोशेशन के मादन से हम अपने जो लोग है सबको नेटवर्क में लाके उनको अपने जो बाबा साब ने धम बुद्ध करके प्रोग्राम रहता है उसमें बबा बुद्ध की जो टीचिंग्स है एक एक सुता लेकर हम लोग उसको बंते द्वारा उसका विशनेशन करवा के हम सब समझ लेते हैं यह जो प्रोग्राम है हमें करीब करीब साथ-एट साथ से चला रहे हैं और अब आप तो सब्हें जानते हैं विज़ा देश्मिया भी है और उसके लिए भी हम ने एक प्रोग्राम और्गनाइस किया हुआ है हम लोकल ही है क्योंकि अभी पैंडमिक के वज़े से बहार से के अबरिकन नहीं तो फिर इंडिया से जो भी हाँ पे विज़िट के लिए आते हैं उनको हम अज़े के स्टोर पर बला लेते हैं जैसे कि दो साल पहले पैंडमिक के पहले कांचा इलाय सर हद्राबाद से आये तो वह हमारे गेस तो इस तरह से हम अपने अपना जो प्रोग्र आपने तो उनको भी हम पचाने की कोशिश करते हैं तो इस तरह से हमखर हम आपने पैया चलता है झाल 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 गाट भादी वेल्ड़ को जो और हैं। आर्टरड़ा देफ पर्माट पूरिखय को जारी दिए जारी साथादिए ओूर्ड़ क्या में वेल्डेशिक जोन प्रूड़ार गालने में प्रॉपर अगर देखा जाए तो मेरा जाओ ब्राभ्मपुरी नागपूर के पास में ज़ो चंद्रपूर चंद्रपूर सब्सक्राइब कानाड़ा से ओसराज राजकुमार जी जुड़े में आपके महरास्ट्रा के बहुत साथी है थोड़ा सा अपना डिटेल बता दीजिए कहां गांव अगरा कौन सा है थोड़ा सा तुके आज अब को अगरा काव देखा जाय तो इक बहुत ही देहात है जहां चंद्रपुनिस्टिक में ब्रह्मपूरी तहसिल है वहां से दो-तीन किलोमेटर पे है और मेरी पूरी बारावी की पढ़ाए भी ब्रह्मपूरी से होई और अगर आब बारावी को अगर एक oil in 1979 अबिधर, इस को डिफ दे पार social और फिर आपड़ को अफ कर से के लिए कि आ पड़ी क्डेटि डेख आर and later I did my post-graduation from I.T. Kharagpur in industrial management. After completion of my post-graduation from I.T. Kharagpur, I joined Rustic Chemicals and Fertilizer in Bombay. I was there for about 11 years. In that, on the job, I learned computer technology and that is how I got the opportunity to accelerate my future in a developed country in the U.S.A. I came in 1997 in the U.S.A. and since then, fortunately, I am at the same place in Dallas, Texas. The important thing about Dallas, Texas is the weather, everything, like the culture, the here, the people, it is just like India. So, my and my family, me and my family, I even liked the area and now I am settled in Dallas, Texas. Regarding my family, sir, I have two kids. My daughter, she is married. She is also here. My both son-in-law as well as my daughter, they are working. My son, he is also working and he is doing his MBA in the business management along with his job. So, that's how my profile is, sir. If we consider that, right, you know, payback to the society, right, what we can do to payback to the society. As I explained, right, I am also here, you know, accelerating the Buddhism which Baba Sahib has given to all of us and made all of us proud to make yourself in a proper position as well as, you know, help others, right, whatever the capacity that you have it and you can do it. Sir, I am getting one important call. I have to drop right now for that, but I will join again. Thank you very much, Jagdish, sir. Please leave your phone number in the chat box so we can get in touch again. Hello. Yes, say it, sir. Rajkumar, sir. Sir, Rajkumar, sir, do you have to call it? Who is Rajkumar, sir? Bendo. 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 Sir, Jaiwim Namuguddhae. Jaiwim Namuguddhae, sir. Thank you. Sir, Rajkumar, sir, आप अपना introduction देजिए, please. मैं 3-4 महिने से जुड़ा हूँ और कई बार इंट्रोशन तो दे चुगा हूँ फिर भी एक बार दे देता हूँ मैं एक्टियर रिटारेड चीप मैनेजर हूँ बैंक अप इंडिया से और सुरू से याने करीब 85 से सामाजी कारिया से जुड़ा हूँ मैं ली बामसेफ से जुड़ा था लेकिन बामसेफ और बीएसप के कही में सुकड़े होते गए तो हम भी दूर होते गए उससे अभी तीन-च्यार मैने से मुझे ये वीदी पीपल का जो प्लैटपार मिला ये बहुत अच्छा लागा मुझे ये बहुत अच्छा प्लैटपार्म है इसमें हम जुड़ते जा रहे हैं लोग और मैंने भी मेरे जो फ्रेंट्स है उनको लिंक भेशता जा रहा हूँ कुछ लोग जुड़े हैं और कुछ लोग आना कानी कर रहे हैं आज भी मैं एक मीटिंग अटेंड करके आया हूँ वो मीटिंग में करीब देड़ सो लोग थे और उन्होंने भी इसी तरह का एक प्लैटपार्म बना है तो मुझे ये लगता है कि आपका प्लैटपार्म दे कि तरह ये हमारे वीदी पीपल का चल रहा है ना उसी तरह का मुझे लगा तो उनको मैंने बोला कि ये क्यू है ये आप वीदी पीपल से जुड़े रहते तो बहुत अच्छा होता तो देखते क्या होता है उनको भी जोड़ने की कोशिज करूँगा मैं आपने बहुत अच सुम्दा जल्वान सर आप अपना इंट्रदक्शन देंगे कि अच्छा है यह को हो सर आप एक बार म्यूट कर सकते हैं कि सबको कि सबी को म्यूट कर दिया सर जल्वान सर पूल लिए थैंक यह सो वर्य मच्छ यह से सिंग सर्ज ने हाथ रेज कर रखा है प्लीज आप आएं और अपनी बात रखें उनका होगे सर से सिंग जी का हो चुका है हो गया हो गया जी हो गया अच्छा तो अब जो भी नए मित्र जोड़े हैं प्लीज अपना हाथ रेज कीजिए और जिससे आपको बलाया जा सके आगे हमारे पास है अपना बताए अंकुष राउट जी आप आईए अपना इंट्रड़क्शन दीजिए प्लीज अंकुष राउट जी आप मेरी आवास चुन पा रहे हैं तो आईए अपन इंट्रड़क्शन दीजियू। आएए अपना परिखे दीज़े कोशल साब जी सर नमबुद्द आज जय भीम सार जय भीम सार जय भीम बोलिए सर बोलिए आप मैं मैं बिपन वहरी कोशल कि मैं लहाबाद में रहता हूं कि दूबंटे और बहुत ज्यादा दिन उस्टे तो नहीं पिछले चार-पांच सालों से जब से तथा का सम्यक संबूत वावा साब डॉक्टर रंबेड़कर और सम्राट शुक महान को जाना समझा पड़ा तब से अपना लाइफ श्टार चेंज किया और इनके बताए हुए रास्ते पर चलने का संकल्प लिया और दिन-प्रतिन मैं इस कारे में अग्रसत होरह अ समराटा सोक महान और बाबा साहब के बताय हुए रास्ते पर चल रहा हूं इस ग्रुप में जोड़ने के लिए मैं बहुत बहुत साथ वाद करता हूं हमारे बच्पन के मित्र परमादरणी डक्टर स्वामी जी को जिनके मध्यम से मैं इसमें जुड़ा आपने लिंक भेज़ और यह प्लेट फार्म मिला मुझे तभी दूसरा दिन मैं जुड़ा हुआ हूं और इसको समझ रहा हूं सुन रहा हूं देख रहा हूं और आगे मैं आप लोगों के साथ जुड़ा रहूंगा वैसे तो मैंने काई संगठन में पीछे काम किया लेकिन चलते चलते भी एक सं रहा हूं और इस जुड़ा और इसको दूसरा दिन मैं इसको देख रहा हूं समझना फिलाल तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा कि जो बाबा साहब का कॉंसेप्ट है उस उस विचार धारा पर जिससे कि रोज आभी आप इसमें क्रियंबल को बताया जाता है प्रस्ताना मिलने वाला है जैसा कि बर्तमान समय हम सब देख रहे हैं और हमारे सम्मानिज साथि ग्रुप में जुड़े हुए हैं, हम उनको सुनना चाहेंगे, अपना पूरा पूरा टाइम मैं उनको देना चाहता हूं, इन्हीं चंद सब्दों के माध अपनी बात को मैं भिराम रखता हूं, आप सभी सादर सम्मानिज साथियों को सादर कोशल साहब आपने बहुत अच्छे से एक्स्प्रेइन किया हमारे बीचे बिखु धम धमदीप जी भी है आप प्लीज आएं आप अपने इंट्रोड़क्शन दें बिखु धमदीप जी अवाज आ रहे हैं आपकी तो मैं विखु धमदीप जीश्टिक गाजयाबाद में रहता हूं और आपके काफी दिन से जुड़ा हूं एक जो महने से बहुत मीटिंग जौन करता रहता हूं अभी फिलाल मैं इस हटे बाहर था अब लेजिंग एरिया में तो वहाँ पर जो है नेट नहीं चल दाता थी तो इसलिए मैं जुड़ने को आज मैं आगया हूं इसलिए आप ओन-लाइन हों मैं आपके साथ डाक्टर लाल सिंग जुड़ने के जुड़ा रहा हूं मैं जुड़ा था और आपके जो मंती जी किया राजन पाल किया मीटिंग होई तो इसमें भी में था अब बुद्धा गारन हो रही उसमें प्रियास करिंगा आज में पर पहुंचूं हाँ जी बिकुछ अब बताइए आपके आवाज आ रही है बिकुदमदीप आपका माइक म्यूट हो गया है आप प्लीज अन्म्यूट करके जानकी राजित गुजर्दी महाँ प्ली आवाज आ रही है जी बिकुदमदीप आपके आवाज आ रही है इस बिकुदमदीप आपके आवाज आ रही है करता हूं और हम जोड़ने की बात करते हैं क्यों जर्मागना चली है क्योंकि आज जो हम राहत की साथ लिए है वो खत्रे में है क्योंकि हमारा सम्मेद हां खत्रे में है है और सम्मेदान खत्रे में है तो हमारे अधिकार खत्रे में है इसलिए सम्मेदान को बचाने के लिए हम सभी को समझत होना जरूरी है हम सभी को जिम्मेदारी है कि अभी नहीं जो मैं समय पा रहे हैं उनको सम्झाना जरूरी है वावा साब ने हमारे इंडिया सिच्छा के दरवाजे खोल दिये तो हम सिच्छत हुए लेकर सम्मान से जीने का रिकार दिया और हम सब लोग मिलकर उस सम्मान को नहीं बचा पा रहा है। अपने को असाह авड मैसूस पर रहे हैं। और कि यह विशने कि हम सब अभी बाभा साब को समर नहीं पाए। क्योंकि बाबा साहब ने किन बेपली पस्तियों में संगस करके हम शाब मान मैं जीवन देना का चफल पस्तियों में चफल हुए हम सब बाबा साहब को इसलिए मानते हैं यह बोलते हैं क्योंकि बाबा साहब को अपना मानते हैं लेकिन बाबा साहब की बात नहीं मानते हैं इस मैं कहता हूँ, हम लोग से मजलम मेरा है कि हमारे बो भाई बेहन जो अभी गहरी निम में सोय हुए है, उन्हें नहीं करता कि हमारे अग्कारों पर डाका डाप जा रहा है। ऐसे लोग को जगाने के हम सब की जिम्री है। अगर उन्हें जगाने में हम आप सका में आप हो जाते हैं, तो मिश्य ही हम सम्मिधान को बचाने सफल हो। इसलिए मेरे आप सभी से अफ्री है कि आप सभी अपना कीम्ती समय देकर अपने परोशी बहाई बहनों को सम्झाईए और सभी को जोड़ने का प्रियाश कीजिए। तभी हमारा संगा सफल होगा और सम्मधान हमारा सुड़क्षत रहेगा। हमारे कदन तुमें दिए हे भारत पे मूल निवासियो गर मिलता ना हमें सम्मधान में अधिकार तो क्या हम पढ़े लखी होते हैं तो क्या हम जागरत होते हैं चाहिए कभी नहीं हम समय हमें समय में अधिकार बाबा साब में दिया समाज में रहने का अधिकार दिया समाज म प्रवार ना भूंके नंगे होंगे लाचा इताक अप्रण लें तभी हम सच्चित हमें पावासा का समाज पना सब्सक्राइब आप जगाने अपना अधिकार आओ घर गर अलग जगाएं समाज में एक ताक कप्रन लें यह होगा पड़े लिखे नौजवानों का सब्सक्राइब लेकर चलेंगे हम सब को साफ का सपना साखर करेंगे अप्सुस्कों का सपना अपना होने देंगे पूरा करेंगे इता भाई चारा सम्टा का पज़ार करेंगे नाम रोचन अबाशाप का सब्सक्राइब आपने बहुत अच्छा सा रिशंग्षिप में बताया हम मैं बुलाना चाहूंगा एमेस बैहल सापको यूके से जो रिकवर हो रहे हैं सर्जरी होने के बाद प्लीज आप आए एमेस बैहल साप और अपना इंट्रोडक्शन दें मेरे प्रांतिकारी साथियो मैं अभी इस पीशन में नहीं हूँ कि वे कंप्लीटली सारा समय आपके साथ जोइन कर सकूँ और मैं सुनने के लिए आपको आया था मैं सोचता हूँ कि आदा पौना घंटा पहले मैं सुननू कि आपका क्या विशे चल रहा है कैसी कैसी लोग विचार दे रहे हैं और मजूदा हालत से जो देश में हैं उससे कितने प्रभावत हो रहे हैं और उसके हिसाब चे आज एक के लिए मैं बाद में बात करता हूँ आप लोगों का बहुत बहुत अबिन अंदर में भुर्ण का लिगातार डोगों के इस काम को मैं बहुत ष्रागा करता हूँ और बहुत विश्वास्य मुझे के बहुत बोड़े पह Built मेरी ठीक है लेकर इंप्रूब है कल मेरी चेक अप हुई थी और everything seems to be okay operation भी ठीक हो गया है और उसकी replacement जो है वो भी ठीक ठाक है लेकन वो यही कह रहे हैं कि जड़ा movement में थोड़ी दिक्कत रहेगी दो चार हफते क्योंकि जो replaced bit है वो body के साथ accommodate करने के लिए सुड़ा समय लेगा तो उसके लिए मैं थोड़ा कई बार ना मैं ज्यादा बैठ सकता हूं और ना ज्यादा लेट सकता हूं तो उससे थोड़ी प्रेशानी हो रही है otherwise I am in a very good spirit और आप लोगों को देखकर तो मेरी spirit और भी तेज हो जाती है और के सर सादुवाद सादुवाद आपकी से लिए धन्यवाद सर नहीं बुद्धा जैविए अजय जल्वान जी जैविए एक अपने IPS है डॉक्टर बीपीए सोग उन्होंने जो एंकिया है जरा उनको बुलाएं सर बुलाएं आप मिस्टर बीपीएस आप लीज आएं और डॉक्टर अशोग जी प्लीज आप आएं अपना इंट्रड़क्शन दें अजय जाएद माइक खोलने में दिक्तत हो रही होगी अशोग जी आप आएं प्लीज अपना इंट्रड़क्टर दें आप संपा रहे हैं मुझे बहुत आई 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 आवास है अपको सभी को नवबद्दाए जैविए नवबद्दाए जैविए बहुत अच्छ जी ने बहुत अच्छा चुरूआत कि है सब लोग जूड़ रहे हैं और जुड़ना तो हमेशा काम आता ही है किसीने किसी तरह से वो व्यक्तिकतर रुत से भी पारिवारिकी रुप से भी ध्यापसाही की रुप से और सामाजी की रुप से निशित रूप से रहथ अच्छ तो मैं उनको पैचानता नहीं हूं परिहार साथ को सवाल पूछना चाहते हूं मुझे तो स्वागत है बाकि कोई और परचे तो बहुत चोटा है लेकिन कुछ और पूछना चाहते हैं तो बताईएगा मैं उस अफिक्षा पे खरा उदरने का प्रियास करूंगा अब आपका बहुत बहुत स्वागत है सर यहां पर और स्वाल के लिए थोड़ा टाइम आपका लेंगे हैं एक बार अश्या थोड़ा यहां सुधी राजी आप कोई बताएं तो बताएं पर शॉद्वाट पर वहां सब्सक्राइब साहरा प्रश्य थोड़ाइड शुदीर ग आने वाले थे आज अर्यार साहब हाँ बीपिया सोग जी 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 आवाज आ रही है हमें गाइड करें सभी बैठें आ रही है चलिए सभी सभी को ना बुद्दा जैभी सुदीर जी ने बहुत अच्छी बाते बताई ने शित रूप से एकठा होने में कोई नुकसान न बढ़िया बढ़िया उनने बाते बताई सभी लोगों में इखटा होने यही दिक्कत आती है कि हर आदमी यह चाहता है कि मेरे अंडर में सभी रखता हो तो सबकी प्राव्म में दिक्कत होती है तो उसका अच्छा समादान दूदा सुदीर जी ने चलिए इखटे हो जाएं लेकिन दिक्कत वही है हर देश के अंदर हर समाज के अंदर लोगों का अधिकार है संग्ठन बनाना किसका अधिकार चीन सकते हैं जो राइट टू एस्सेशिशन है वो समिधान भी कहता है और दिक्कत ही आती है जब इगो प्रॉलम आयाता है चाहा पॉलिटी के संग्ठन ह लोग इखटा होते हैं जब चार लोग इखटा होते हैं तो इस नया विचार आता है तो इस नया विचार करेंगे तो अच्छा है जो लोग नौकरी कर रहा है या नौकरी नहीं भी कर रहा है वो लोग चाहें गाउं में रह रहे हैं कुछ बाइक्रो कॉंस्क्रिसी वर्ण विश्था की विज़े से पहचानने में नहीं आती है और उनको एड्रेस करना बड़ा मुश्किल होता सुनीरवाई से बात भी वी थी इस में ज़र कुछ तो पकल पाते हैं लेकिन संबंदे दिवाग की अलग-अलग माइक्रो कॉंस्क्रिसी होती है कि किस तरह आरक्षन को बेकार किया जाए किस तरह से हरस्मेंट किया जाए किस तरह से लोगों को मुश्किल मला जाए आप और हम लोग सब भी चाहें तो एड्मिशन के टाइम पर और मैं तो जानता हूँ मैं अधिकारी का बेटा होने के बा करना पड़ता है हर जगे तो उनको इखटा करके डॉक्यमेंटिशन करना बहुत आवश्क है ताकि एक अच्छी स्ट्रेटिजी बनाई आ सके कि जैसे देखाऊ कि आपने जो वेकेंसी निकालते हैं वो उतनी कम निकालेंगे यूनिवस्टी में या और भी जगह पर वो एक वेकेंसी निकाली है तो वहां पर रिप्रेजेंटिशन पूरा होई ही नहीं पाएगा जब सरकारें बदलती हैं चाहे स्टेट गोर्मेंट हो चाह और उनको टारगेट करके उनको परिशान किया रता है यहां तक कि जो बहुत छोटे रैंक पर हैं उनको चुट्टी देने में उनका नाम क्या है उनका सरनेम क्या है यहां तक दिक्कत होती है चाहे प्राइवेट सेक्टर हो चाहें गोर्मेंट सेक्टर हो चुट्टी देने वो बहुत बड़ी समस्या बन गई है, देश की लोगों ने ये समझा कि प्रवनतीम आरक्षन और आरक्षन अलग चीज है, दोनों ही एक चीज है, जब कि आरक्षन तो लगता कि ये बड़ी समस्या है, बड़ी कॉंस्प्रेसी और प्रवनतीम आरक्षन, ये माइक्रो कॉंस् जो लोगों को दिखती नहीं, आज तक डिमांड ही नहीं की गई की, उसके अंदर पूरे समाज का रिप्रेजेंटिशन होना चाहिए, अगर समीधान पीट के अंदर एक S-T है, और तीन S-C है, पांच O-B-C है, एक माइनर्टी है, एक जनरल है, तो निश्यत रूप से ग्यार कर सकती है, और अच्छी सोच रख सकती है, इसी तरह बहुत से लोग जो नौकरी के अंदर मर जाते हैं, और उन्हें उनके बच्चों को आशित कोटे में नौकरी मिलती है, वहां देखा गया है कि S-C-B-C को बच्चों को नौकरी के लिए 4-4 साल बटकना पड़ता है, लेक कि जो फालोवर एक लास फोर करमचारी उसको स्वर इस्पेक्टर बना देते हैं, और अगर जानने वाला है तो एडिशन स्पी और इप्टी स्पी की बीवी को भी दरोगा बना देते हैं, दोनों एक ही उसको रोकेंगे, और अगर किसी गवर्मेंट का और किसी पार्टी का बहुत बड़ा हाथ ना हो, सपोर्ट ना हो, तो कोई अच्छा पद नहीं मिलेगा, ये माइक्रो कॉंस्पेसी किसी को दिखाई नहीं देती है, इसमें कोई रिजर्विशन भी नहीं होता था, छोटी बेंच का निरने अगर पोर्ट का, सोशल जस्टिस के मामले में हैं तो तो मानने होगा, अधर्वाइज और कोई, और कोई निरने होता है, तो कहा जाएक नहीं बड़ी बेंच ने, इसमें परियावरान के मामले में, फैक्ट्री के मामले में पहले निरने दे चुका है, तो वो माननने होगा बड़ी बेंच वाला, लेकिन अगर एक बेंच, एक तो उस डिसिजन को मानने कर लेते हैं उसे पूल तरह से मान दिया जाता है, यह माइक्रो कॉंस्पेसी दिखाई नहीं देती लोग और इंडिया सर्विस कोटे में जो PCS से IS बनाते हैं, उसमें 54 साल और 56 साल इस तरह के उमर रख रखिये, और हमारे लोग लगबख 30 साल के बा होने के लिए अच्छी खासी मेकेंजी हैं, अभी यहां पर ग्यारे प्रमोट हुए थी ग्यारे भीकारी, और वो सारे के सारे जनरल के टेगरी के थे, उससे दो साल पहले उन्हीं के बैच के लोग सब रिकायर हो गए, यह सती रही, यह माइक्रो कॉंस्पेसी किसी को दिख वही जीते जो जर्ल के टेगरी के वोटर जीता हैं, वो न जीतेगा, जो रियल रिप्रेजेंटेटिव अब जर्डर के टेगरी होगा, वो न जीत पाई इस तरह संसर दी चेतनों का विधान सभा चेतनों का सीमान कन होता है, और यहां तक कि हरौला जैसी सीटों में इससत् यही बात हाती है, जमान्त देने के मामले हैं, वहां भी यही चलता है, पैरॉल का मामला भी चलता है, चार लोग अगर जेल केंदर हैं, तो एक SC का है, एक OBC का है, झार। कि यहां तक कि गोली लगती है किसी को और मैडल किसी को मिलता है इस टाइपी को कोई ना एंपी देखता है ना जनता देखती ना मीडिया देखता है वो रसकार दिये जाते हैं वो भी इसी तरह से देखकर भी आती है नो अब्जेक्शन सेर्टिफिकेट होगा विदेश आत्रा के लिए या किसी और चीज़ों के लिए वहां भी यहीं चलती है को उफिशल जो विवेक होता है यूज अफ डिस्क्रिशन वो डिस्क्रिशन ऐसा कैसे है कि दस मैंसे नौ बार हमेशा हम लों के खिलाब जाता है य अभी का नहीं है यह कोई नई चीज नहीं है शुरू सही जो ऑफिशल विजडम कहीं यह उसको डिस्क्रिशन ऑफ कहीं है वह हमेशा खिलाब जाएगा स्ट यह आज की चीज नहीं है लेटरल एंट्री ही है हमेशा चाहे वो गवर्णर बनाने की बात रही हो चाहे वह वह पद दिया जाए और इस तरह का मामला है तो वह लेटरल एंट्री आप अब तो हर साल वेकेंसी यूपीएस्टी में कम करके लेटरल एंट्री के दौरा भराई जा रही है तो यह इसके खिलाब भी कहीं बहुत ज़्यादा मजबूत आवाज नहीं आई यह विशेश डेप् है जो SCST OBC के नहीं है वो कहीं न कहीं सवाण है या बहुत ज़्यादा चंचागीरी वाले है या बहुत पैसा दे करके आते हैं विशेश अफसर प्रदान करना है कहीं किसी को प्रेजेंटेशन देना है कोई प्रोग्राम का संचालन करना है चाए UNO में हो चाए यहां पर हो वहां भी देख करके किया जाएगा तो यह के हाँ उनका अच्छा कासा अच्छा कासा कोई चमचा हो तो उसी को एंकर बना करके पेश करेंगे विशेश अफसर दे दिया चाहां परेड कमांडर बनाना हो चाहां किसी का वो यह प्रियास किया आता है कि कोई न कोई इस तरह क जो नॉन स्ट के वित्रण में पूरी तरह से पूरी फाइल बनती है और वो श्रस लाइसेंस का वित्रण उसी तरह होता है उसमें को रिजर्विशन की बात नहीं होता है और ना कोई बांग होती है और को बांग है और यहां तक कि इस माइक्रो कॉंस्प्रेसी में जो खराब करने के में हमारे खुद के लोग भी ऐसे हैं जो यह सिद्ध करने में लगे रहते हैं कि अगर हमने अपने आदमी का एसी आर बिगार दिया तो हमको कोई वीटा पुरसकार मिल जाएगा या हमको बहुत लोग समझने लगेंगे सवाण लोग कि हाँ हम बहुत यह आदमी हैं हमने बहुत अच्छा काम किया साक्षातकार में अगर आंग दी जाते हैं तो वह भी बहुजन गिरोधी होते हैं हमेशा भी देख लीजिएगा यूपी एसी का रिजल्ट आया चालिस जर्णरल के लोग कि है रिया धाबी उसके और सेकिंड वाले जो नंबर थे उसके आट सब्सक्राइब नंबर थे लेकिन रिया की रहेंग बहुत नीचे आ गई और इंटर्वी की वाई से उपर आऊ गया तो इंटर्वी से बड़ा तो यह लगता है माई को कॉस्प्रेसी लेकिन यह बहुत जगे वाण विरस्था को बनाए हुए है निजी चेत्र का रिक्रूट्मेंट तो हंड़ेड परसेंट ही बहुत ही होता है प्याइजडी डिलिट का वाईबा हो चाब कुछ भी हो यह उसकी रिसर्च डिगरी कमेंट्री हो मुझे छे साल बाद मेरी जो प्याइजडी की थी वह ग्यारे घंटे में हुआ सुबैसे लेकर शाम तक हो गई और बिलकुल मैरे प्रेम चंद जी की बात को दवाई रखा जब गरदन पेर के नीचे दवी हो तो चाब रही है कहीं ना कहीं उस सिस्टम में अगर हमारे लोग भी हैं तो वह भी सपोर्ट नहीं कर पाते हैं सि चाहें वह जिला पंचायद में हो चाहें उधान सभा में हो चाहें वह विभाग की नौप यह हो वहाँ अनारक्षित यह ओपन लिखने की जगे पर महां सामान ने लिख दिया आता है और यह लगता है कि वह सामाने के डिगरी के लोगों के लिए ही रिजर्व हैं जबकि ऐ काओं के अंदर अंग्रेजी माधिम के स्कूल क्यों नहीं स्टार्ट किया गए किया यह कंबड़ी इन्टर्वीव के नंबर ही उसके डिसाइडिंग फ्रेक्टों किसलिए है और कई बार तो वेकेंसी कम कर दिजाती हैं जब देखते हैं कि नीचे के लोग सेलेक्ट हो रहा कर दो दे दी जाती हैं और उस पर दवाब बनाया था कि तुम एफार लगाओ ताकि कोई इसका इसकी शिकायत ना हो और उसको सजा भी नहीं मिलेगी यह मान करता कि यह कुंस पर इसी भी लिखाई नहीं रहे हैं कि पुलिस लाइनों के अंदर जाकर बने हुए हैं किसी एक द कहीं भी बात करते हुभी उसको मिसेज इंटरप्रेट करेंगे उसमें सब लोग लग जाते हैं और लोगतंतर की जो कैप्चरिंग है वह वीस बाइस जगे होती हैं पोलिंग पार्टी से लेकर के वोटर लिस्ट बनाने से लेकर के अंत तक इतनी जगे बाइस जगे करीप देए डूटी लगाने तक दूटी से पहुशने तक और इम और उस्टोर बैट बॉक्स को लाने तक बहुत जगे पैसे के दौरा जातिवाद के दौरा इन सब बाइ अगर आपके विभाग में इस तरह की सारी माइक्रो कॉस्क्रेसीज और माइक्रो कॉस्क्रेसीज का डॉक्मेंटेशन करके उनके खिलाफ एकरण नीती बनाई जाए तो इन्हें आप मैसेज करके और लिस्ट कुना करके भीए बहुत-बहुत धन्यवाद सुधिरवाई को भी और परियार जी को भी आप बहुत अच्छा कर रहे हैं जोड़िये लोगों को हम आपके साथ जैभीन जैवारत आपने बहुत अच्छा हमें पुछ तो पता है ले अच्छा एक मिनट से एक स्वाल पूछ सकते हैं जी डॉक्टर शौक्षी से इसका रिकार्ड रिकार्डिंग जो है भेज दीजेगा जो है परिहार सर रिकार्डिंग तो एक एक करके मैं बॉलता हूं सबसे पहले राज कुमार राज जी है कनाड़ा से तो धन्यवाद परिहार साथ डॉक्टर बीपेशोगी आपका बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद इस बात को बताने के लिए हमने थोड़ा-थोड़ा सुना था कि ऐसे होता है बगर आपने बहुत डिटेल में बताया कि क्या हो रहा है और मैं ये आप से पूशना चाहूँगा कि अगर आप हुमारे साथ ये भी share कर लें कि इसको रोका कैसे जा सकता है आपने ये तो बताया कि सभी लोग बताएं तो अगर किसी तरह से इसको रोका जा सकता है तो I think it will be good नहीं तो ये तो बहुत बड़े नुकसान वाली बात है हमारे लोगों के लिए अभी भी पहले भी और आगे आने वाले समय में भी इसकी बड़ी मुश्कल आरो बड़ी परिशाने वाली बात है जब हम सोचते हैं सीरियसली इसके बारे में कि क्या हो रहा है वहां पर जिसका कोई जैसे कहते हैं कि अगर किसी प्रॉलम को हल करना है तो उसको करना चाहिए, accept करना चाहिए, admit करना चाहिए, तब ही उसके remedies लेकर आ सकते हैं तो यहां पर तो को ऐसा है ही नहीं कि कोई कौन बताए, क्या करें, वो अंदर से अंदर चलता जा रहा है तो उसके लिए कोई ऐसे भी हैं जो हम लोग बाहर बै हैं हम यहां पर ऐसे कोई ऐसे कुछ काम हम कर सकते हैं आप ऐसे काम को रोकने के लिए तो प्लीज उसके लिए जूरूर अपने विचार हमारे साथ के लिए इसका समाधान निकाल दिया गया है और अगर आप अलग से उसको डिटेल में चाहेंगे तो मुझे नंबर भीज द किसी के भी कहने पर इस दबाव में वोट मच दीजीगा इस जिदिगी में उसी में छे बहीने में सफ़ल हो जाएए एक लाइन का सुझाव है हमारे समर्थन से ही हमारे खिलाफ यह एक तो इसको आपने और अगर मनुवादी को आपने वोट दिया तो आपके खिलाफ माईक करते हैं और उनको निश्चित रूट से पुश्ट बेक्ट टू देर रेश्यो तू देर पॉबलेशन यह सभी माइक्रो होती होती है अब तो मैक्रो बन गई लग रही है जी अब तो लग रही है मैक्रो हो चुकी है डॉक्टर बीपेसो बताते है अधिकतर लोग के चुनाब वोट कहीं ही डालें वोट तो एवियम में जाता है और एवियम का पता नहीं है तो ऐसे कैसे बात बनेगी कि अगर हम बोट उनको ना दें और फिर एवियम बोट धदकरे उसका क्या जवाब है तर आफे ऐविये झाभ槃 एज्छाएँ करें देखा गया अगर एसी बात है change करना चाहिए निश्यत रूप से अगर गुवर्मेंट या मैजरिटी चाहती है डेमोक्रिसी में रेप्रेजेंटेटिव वह है बदाते हैं चुनाव आयो में बीजेपी को छोड़के सभी पार्टियां गए थी और उनकी किसी बात को सुना नहीं अभी मैंने कुछ पिछले क समान करते हुए सब आंगल долж कर सकते हैं को에 ऐसी बात नहीं है ऐस को अगर नहीं चाहते हैं तो हटना चाहिए आपको लगता है कि जब से ऑप को thrive कि आपने एक समस्या का समशन बताया कि उन्हें बोटना दें सब लोग आपकी बात मान कि बोट ननको देने नहीं अगर जब से भी है तब से यह नहीं पता चलता अब भी हटी रहा है पार्टियों ने की है पार्टियां सब आपको इस तो आपने कहा न हो गया के देते नहीं है ऐसा नहीं है सेते हैं लोगों में के वोट देते हैं और ऐसा भी नहीं है कि जो विपक्ष्ट के लोग है और जगे ना जीते हूं जीते भी अच्छा एक बात और बताईए हमें कि यह जो बोर्ट जैसे आप बोल रहे हैं कि उनको ना दें तो ठीक है वह आरक्षा विरो दिया समयदान विरो दिया ह सबसे अच्छा नहीं मिलेगा लेकिन सबसे कम खराब मिलेगा एपलाई और विजडम पड़े लेके लोग जो है उसको candidate wise देख सकते हैं और एपलाई कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है मगर आजकल तो candidate की कहा rule होता है candidate तो हमारी चोईस से आता है कभी भी candidate तो party चोईस से आता है हमें तो पकड़ा दी जाती है कोई सी पार्टियों अगर जिला पंचाथ में हो सकता है तो आगे भी हो सकता है जिला पंचाथ में तो आपकी जानकार्मीं होगा कि जो लोग जीते थे उनको मारक पीट के जबर अस्तिरों ने अपने फिवर में क्या वो ते करा लिया और वो अपने चीज़ है वो तो हर पार्टी करती है चुल लिया उसको नहीं लोग रोक पाए तो बात तो भाई होगी ना डिशन तो अध्यक्षी लेगा नहीं ऐसा नहीं है उसका उसका सॉलीशन वही है कि डिरेक्ट इलेक्शन हो जिला पिंटा दिश्का उसकी दिमान डालक करनी पड़े बहुत अच्छा है लेकिन हम उज्यूम में ही खड़े होकर के काम करेंगे कि जमीन इस्तर पर भी उतरेंगे आप प्रियार जी बताओ जमीन पर काम का उतरे है एक मिनट एक मैं सभी से निवेदन है कि जो डॉक्टर बीपी असोक्स जी से कुछ क्विश्चन है तो वही हैं कि बाद में कर सकते हैं सिरफ फून से क्विश्चन है तो प्लीज करें अधर वाज़िकर लें तो सबसे शेर सिंग जी का एंड पहले से रेज है वह इन से क्विश्चन पूछना है तो हैंड रखके नहीं तो लोगर कर लें प्लीजी मुझे जो है ना बीपीएस को जी सर्फ क्वेस्टन नहीं पूछना है कोई नी फिर आपको बाद में लेंगे या तो लोगर कर लो मुझे पूछना है जो वह सावे न दूसरे वाले उन से पूछना है आप बाद में देख लेंगी क्योंकि इनको साहथ थोड़ा स जिल्दी कह रहेती है ना नेक्स्ट मास्टर निदेश सिंग जी आपको भी उनी से क्या है क्या जी नमावद्दाय जैविम सर्फ नमेरा सर डॉक्र बीपी असुक सर से रिलेटिड है नमावद्दाय जैविम मैं निदेश कुमार अमरवा से हूँ जी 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 बहुत बहुत धन्यवाद सादुबाद सर आपको और सर मेरा यह था कि अभी जब सुधीर राज सिंग कंसेप्ट बता रहे थे रहो जाना की तरह तो उस समय जब आप पहले जुड़ेते अभी तो आपने अपना इंट्रोड़क्शन दिया था तो उस समय मैं आपका नाम ही प्रस्तावित करने वाला था कि बीपी असोक सर को बुलाया जाए इस बीच के लिए यहनि कि अपने बिचार देने के लिए लेकिन सुधीर राजी ने आपको खुदी कॉल किया था तो मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं पूरे सदन को पूरे हाउस को यह आप झाल कर सर आपका जो कंसेप्ट है तो वह मैं समझता हूं वह भी बहुत अच्छा है और जोड़ने और जोडने की जो मुहिं है तो इसको इसके साथ आप चलेंगे तो सर निच्छी थी हमारा सवाज बहुत लावान भी तो होगा चलिए सर मेरा यही कहना था आप बने रही है बहुत वह दन्यवाद सराव का और सभी को पुने नमवद्द है जैवें सुधीर भाई तो हमारे 20 साल पुराने दोस्त हैं इंके साथ जुड़े हुए हैं जाएं का नाम आता है हमारी जानता है इससे पहले सर आप एक बार और जुड़े थे मैं सुनने का मोगा नहीं मिल पाया था लेकिन चलिए सर मुझे बहुत इक्षा रही थी उस समय भी सुनने कि लेकिन सुननी पाया था आज सुना सर बहुत अच्छा लगा धन्यवास सर फील्ड में भी रहता हूं कोई दिन ऐसा नहीं आता है सर आपने टाइम जो आपने ज्यादा थोड़ा सीधा क्विश्चन पूछें क्योंकि तो रहा जाएगी तो रहा जाएगी सथे प्रकास सर आप अशुक सर का नंबर चैट बोक्स में नेक्स राजबीर जी अगर डॉक्टर बीपी अशुक्स जी से क्यूश्चन है तो बताएं राजबीर जी नेक्स ब्रीज मोहन जी अलो जी राजबीर हूं और खैर इस समय मैं इंडिया से बाहर हूं जी तो लेकिन मेरा सुधीर राज जी से और बीपी अशुक्स जी से दोनों से एक आग रहे हैं और एक समाधान भी चाहता हूं भारतिय समीधार 26 जन्वरी 1950 को लागू हुआ 2004 में गुजराच से एक व्यक्ति जनरल कैटेगरी में था और उसको ओबी सी कैटेगरी में आ गया बाकाइदा समीधानिक व्यवस्था के अनुसार आया है वो और उसी गुजराच से जब एक दूसरा वर्ग चाहरा है कि हमें भी जनरल से ओबी सी में लाया जाए उनको रोक दिया गया मैं सफस्ट कहता हूँ मेरा इशारा भारत के प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी की तरफ है जो दो हजार चार से पहले जनरल कैटेगरी में आते थे और दो हजार चार के बाद वो ओबी सी कैटेगरी में आ गए और वहीं के ही गुजरात के ही जो कुर्मी समुदाय है जो पटेल के नाम से जाना जाता है जब उन्होंने ये डिमांड रखी कि हमें भी शामिल किया जाए उनको रोक दिया गया यानि कि यह समिधां पुछ इस तरह से है कि लोग जो फाइदा उठाना चाहें वह फाइदा उठा दे लेकिन दूसरों को रूप तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहिए एक मिन्ट राजबीर जी थोड़ा सापना प्रिच्चा है प्लीज देरे दो प्लीज नाम राजबीर है जी अभी मैं रिटाइड हूं गौर्णमेंट सर्विस से और यहां पर आया हुआ हूं अपने बच्चों के पास तो यही मेरा प्रिच्चे है आप बाहर किदर से बात करें अमेरिका में हूँ अब इस समयज्च को को किसद वैसे यहां का रहते हैंaking आप इंडिया में ही मेरा जिलनी में निवास है मे जी जी वी है बहुत पुराणे एक्टिविस्ट है लगबग पंदर भी साल पहले इंसे मीटिंग में मिला करते थे इंट्रोड़ा इंट्रोड़क्शन तो ठीक बताये में राजबीरू बाहर रहता हूं उन्हें बताना चीने फ्लाणे डिपार्टमेंट्मेंट इस यह क्या है आपको डिस्क्लोज नहीं करत किसी को फाइदा मिले और किसी को ना मिले राजबीर जी समीधार में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है आपके पास में जन संख्या क्या 51 परसंट नंबर होना चाहिए आप जो व्यवस्था चाहिए वो बना सकते है और यह सारा खेल जो मैं सहमत हूं कांशीराम साब का यह थ brat कि हमें सकता पर कभज़ा करना है ना कि और कि छीजमें अटकना है तो वो सकता पर कभज़ा करने का जैसे आपका क्या विचार है किस तरह से पने भूत कि या जाए उससे भी आगे का गैस ब्रू हो चुका है दो अपने लठा रेखो दो अपने लठा रेखो एंपी सारे चले गे छोड़शाड़ के हमको और हमारी पार्लेमेंट में किसी नी सुनी उसी पार्लेमेंट ने हमारे अगेश्ट में काम किया और हमारा जब नंबर फिप्टीवन पर्शन्ट से ज़्यादा हो गया सड़कों पे हम आ गए तो बिना MP और बिना MLA के भी बात बन गई हमारी तो बेसिकली क्या है सम्विधान कहता है वीदा पीपल वीदा पीपल चाहिए उसको उसको में क्या आप स्टूल काश्ट पर भी आ जाएंगे और आप चाहें तो आपने आपको लिखवा लेना को दिक्कत निया समिदान वह भी कर देखे आपको आपको फिप्टीवन पर्शन नमबर चीए सर उसके लिए आपको यूनाइट होना इखटा होना बागी कोई कुछ नह सब्सक्राइब को इसमान भालो सर में कुछ बोलना चाहता हूं मैं भी कुछ कहना चाहता यह दि मोगा मिले तो बताईए मोगा देतो जी जी मुझे मोगा देंगे जी यह दि मोगा देतो जी सेर सिंग जी अभी दो मिनट इन्होंने जिन से पूछा है उन से पूछ लेता है पर देंगे जी एक बात सही है कि सब्सक्राइब की चाविया लेकिन चावियां बहुत सारी होती है किसी भी घर के अंदर एक mail gate की चाविया होगी एक bedroom की चाविया होगी एक तिजोरी की चाविया होगी ऐसे ही कोई चावी का नाम शिक्षा है किसी चावी का नाम employment है किसी चावी का नाम unity है किसी चावी का नाम struggle है बहुत सारी चाविया है इसलिए social, economic, political और culture, development हमको साथ-साथ करना है तब ही जाकर वीद अभी पर इखटे होंगे, अकेले एक आंदोनर हमने चलाया, तो वो फेल होगा, यह सारे चलाने पड़ेंगे, सामा जी आर्थिक भी, धार्मिक भी, और राजने तिक भी, और ऐसा नहीं कर सकता, तो शेक्षिक आंदोनर को छोड़ने, जिस सारे आंदोनर लगने ही नहीं देंगे, लोग भागा, वही से भगा देने, दाठ भार करें, वो इस्तिती जो बहुत कम संक्या वाली ब्रादरिया है, वो ज्यादा पावर्फुल है, और बहुत ज्यादा संक्या वाली पूरे देश के अदर चाही होई है, उसके बाद भी वह एक ट्लीना हो करके उनका इंपाउर्मेंट नहीं है उनका आर्थिक रूप से इंपाउर्मेंट नहीं है तो वो राजितिक रूप से भी कमज़र होती है और मालनों का इंपाउर्मेंट हो भी गया राजितिक रूप से भी तो वो उसको समालने लाइक नहीं रहे तो उसका फायदा भी और लोग ले जाते हैं तो यह नहीं है कि आपको आपिस मिल जाए और आपको चलिए गाड़ी मिल गई घोड़ा मिल गया तो मिल सकती है लेकिन आप इस लाइक तभी हो पाएंगे जब आपके हाथ में आपकी सारी काकत हो सामाजी की आर्ट की हर तरह की वो एक साथ करना इसको हम एक पर छोड़कर दूसरे को नहीं अपरा सकते हैं और कास्ट की वैसे देखें कास्ट यहां को अखेले ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ सोशल चीज़ है कास्ट यहां पर एक पॉलिटिकल सिस्टम भी है एक एक कुल्च्छल सिस्टम भी है और यह गैंग की तरह भी है इतने बड़ा वायरस से लड़ने के लिए आपको भी सहर तरह से तयार रहना पड़ेगा सामाज एकार्थिक राजिदिक सबसे अधरवाइस अकेले होई कहे कि अकेले एक चीज़ से हम सब चीज़ पालेंगे लेकिन जो मैकनिस्म में बैठे रहते हैं वो आपको काम नहीं क तो सारा सोशल चेंज, कल्चल चेंज, पर्डिकल चेंज, साइमल्टेनिस करना है राजवीर जी इसलिए इसमें कोई दिक्रत की बात नहीं है और लोग कर भी रहें ऐसा नहीं है हिमत हारने की बात नहीं है चाहें जो हो और जो दस साल पहले ती आज बैटर हुई है लोग कुछ ना कुछ पॉइंट्स पर लोग एक खटा हुए हैं चाहें वो जैवीन के नाम पर हुए हैं चाहें मान्य और काशिरांजी के नाम पर हुए हैं लोग ने एक खटा होना शुरू किया है पहले एक जमाना था जब जैंतिया मनाई जाती थी तो आप खुदी दरी बिच लेकिन आज इतना जमाना हो गया बड़ी बड़ी रेली करने लेके लोग बाग ये इस पर एक गर्व की भावना भी होती है अब सब को इखटा नहीं कर सकते हैं सब के विचार अलग-अलग हैं लेकिन फिर भी उनका आदान तुदान हो रहा है और जल्दी ही मेनिंग्फुल लेगा नो डाउट सर में कुछ बोल सकता हूं एक मिनट में अगर इनसे अलग कोई बात बताना चाहता हूं सर आपका धर्यावाद आपने मुझे मुझे मोखा दिया सर मैं विद्धन करना चाहूंगा सभी लोगों के साथ में हाला कि हैं बहुत बुद्ध्यान साथी हमारे चुड़े हूए हैं अ pacing हमारी मान सेख्ता हम लोग समझते है जानते है कि सारे कानून जो है ना वह सबके हितमों होते हैं लेकिं सम्भीधान का भी यूज करते हुए हम ऐसे कानून बना सकते हैं जो योPSS के लिए होते और मैं समझता हूं राजबीर जी का जो क्वस्षन है बहुत सही है और उसका ये सही जवाब हो सकता है मेरी दुष्चिमे के काई आनून बहुत सारे हमारे बने हैं तो हमारा अनुरोद है कि जो राजबीर जी ने कहा कि मैं समझता हूं बीदा पीपल जब है वो निश्री रूप से एक ऐसा प्लेट पार में कि उसके माद्यम से हम ऐसे लोगों को कलक्ट कर सकते हैं घटा कर सकते हैं जो ऐसे कानून बनाने में लुषनाई जा रहे हैं तो मैं समझता हों कि हमें उनको रोकना होगा ऐसे लोगों के साथ क्लेक्टर का स कानून के यानुंा गहता है जी लॉत सारे कानून ऐसे होंगा है उनकी काउटिंग की जा सकती है ठीम फिर लेका करते हैं तो एक ही सारा है कि हम लोग ही घटता हो और ऐसे कानून बनाते हैं प्रकाज जी कटगे जी बहुत सारे हाथ खड़े हुए है हाँ मैं नेक्स ले रहा हुँ ना फिर ब्रीज मौन जी लो फोड़ा वाज आरी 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 बोले आप जैसे कि अभी बड़े ही मैं सवाल उठाई है जो हमारे देश में ये बहुत सारी चीजे हमें बताई उनका बहुत बहुत सुक्रिया दनेवाद है। असुग जी जैसे कि आप बता रही है, ये हमारे भारत में इसा मस्थाइं हैं, इनका समधान भी आप ही बता रही हैं, जुड़ोर जोड़ना, लोक्तंतर के अंदर जो संख्या बल है, ये तो सभी मानते हैं कि संख्या बल ही से महत्पूर होता है ह्तो इससे पर ही वीदा पीपल अपने कारे कर लाएं तो आप जैसे जो बुद्धीजीवी लोग जो है स को जिनको लोग फब माग दी और खांद को आगे बहुजण समाज को आगे बढ़ानने के लिए सब्सक्राइब कि सभी छेत्रों में हमें काम करना पड़ेगा तो उन छेत्रों के लिए भी आप आप लोग ही तो आ गया आएगए जब लोग आप पीछे काम करेंगे तो आप लोगों को सबकु साथ आना चाही है जो आप इतने दिने से मुवमेंट को लेके चलते हुए जा रहे है तो आप लोग जहां चल रहे हैं अब रूप पीशनी रहेंगे थैंक यू डॉप साथ नेक्स्ट छुटनलाल जी जी जर नमा बद्दा है जैवीम सार मेरा डॉक्टर बिटिश कतरी सवाल है करता है तो संते नहीं है आधर समस्टा और अन देखी करता हैं डिर्म भी नहीं करता है इसके बारे में क्या कोई लीगल कारवाई की जा सकती है आप पहले तो पोजिशन ले लिजिएगा और उसके बाद जो कमिशन बने हुए हैं अगर महिलाव से संबंद ही थे हैं तो महिलाव को लिखिए और हर आदमी आट-दस जगे तरण शिकायद कर सकता है और एक मान लीजे कहीं इलिगलिटी है तो 156 CRPC में आप मुकदमा लिखा सकते हैं पोर्ट में भी पोर्ट के आदेश से बस यह है कि आपको यह देखना होगा कितनी इलिगलिटी है बहुत से इस तरह के पोर्टल बने हुए हैं चाहां सी-म के हों कहीं पी-म के पोर्टल बने ह हैं अगर आपने शिकायत किये तो असका कहीं ना कहीं असर पड़ता है और आप को कानोन की जानकारी है तो वहiquement करने वाला फिर साफदा में जाता है और वह गहर क्ैनों काम कम करता है जीरो बले ही नहों लेकिन आपको यह अपना वीपक्शी दिखाना पड़ेगा कि आपको जानका ही है कानून की और वो तभी संभव है जब आप भी एप्लिकेशन दीजिए यहां मेरे साथ यह हरस्मेंट होगा जा रहा है इतने सारे डेमोकरिस के अंदर काउंटर हैं इतने पोर्टल एंपीम का अलग सीम का अलग गवर्नर का राश् करने वाला वो भी समझ जाएगा या तो उसको ऐसान लेने पड़ेगा उनलों का जो आपके बहुत समस्या आती है और आप पतारो मैं माइक प्रो जो बहुत ज्यादा होती है मैं तो देख रहा हूं डेली समस्या है इनका डोकुमेंटेश्य और बात करते रही है इंडिवि सब्सक्राइब जाएब सिंग जी सत्य प्रकाशी सुरी टो इंटरप्यू मैं राजकुमर बोल रहा हूं करेड़ा इस लिए एक दो मिनिट उस कोटे मैं से मुझे दे दे तो आपका शुक्रिया हो ने बिलकुल सब्सक्राइब कर लिए है बलकि आपका हमें इनी जो समस्या हैं इनमें आप से हमें आसा हैं आप क्या कर सकते हैं हमने इसलिए इसको जॉइंट किया था कि नेशनल जो इंटरनेशनल लेवल सपोर्ट आप से कैसे ले सकते हैं आप कैसे दे सकते हैं देखिए मैं मेरी अलग बात है जिसके बारे मैं बात करने चाहता हूं अगर तो मैं अपना मैसेज दे देता हूँ बाद में आप कर्टीनियू रख सकते हैं तो बात यह पहले भी यह सारे ग्रूप के साथ शेयर की थी इन्फरमेशन और आज भी मैं दोरा फिर माइंड कराना चाहता हूँ कि हमने हमने जब कर सकते हैं तो हमने यह प्रॉजेक्ट शूरू किया था कि सेंसिजब में हमारे जो बुदिस लोग हैं हूं की जो नमबरजर हैं बहुत कम इडिया में पूरे बात में वह 0.75% है एक परसेंट से भी नीचे है बगर अगर हम बात करें तो बहुत हमारे बुद्धिस्ट लोग हैं जो बुद्ध धरम को मानते हैं और उन्होंने जो सेंसेज है उसमें वो सही डेटा नहीं डाकुमेंट परवाया तो उसके लिए हम ने उस प्राजेक्ट के तहत एक पंजाबी में बुक पब्लिश की थी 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 फोर थर्डिवाइब पेजिस की वो जो आउथर की गई थी एक लॉयर की सरफ से तो वो हमने अर्ड़ेडी बेंती करूंगा कि अगर आप इजाज़त हो तो मैं उस एड़ोकेट्स को जिस जिरोंने वो बुक आउथर की है और मैंने वो स्पांसर की है तो उस बुक के बारे में थोड़ा सभी ग्रूप के साथ सारे मेंबर्स के साथ उसकी इंट्रमेशन शेयर कर ली जाए त्यूंकि हमारी जो डिस्ट्रिबूशन है वो अधर दर पंजाव होगी उसकी ज्यादा दूसरी स्टेट्स में हिंडिया की में हिंदी वर्जिन की वज़ा से तो नेक्स्ट सेरेड़े जो है उसमें अगर थोड़ा आजेंटा में आप टाइम दें तो हम उसके बारे में मैं आउसरी क आज को ले करा आक Duch वे साथ魚 हो पूरी डीटेल इंफरमेशन हमारे साथ संची कर सकते हैं अब के साथ मैं मैं शेर करनी चाहता था और उसकी इसमें क्या है और वो धो घुर अकर टीटेल इंफ्रमेशन आपके साथ शेयर कर सकते हैं जी जी ठीक रहेगा वो यही टाइम जो आज का है आठ वजे आप मीटिंग करते हैं तो अच्छा रहेगा तो परियार जी आप अपना नमबर दे दीजिए मैं आप से डारेट कॉंटेट कर लूँगा ठीक है और आप यहां सब कर दीजिए कि सब लोग एक सोबी किस लोग है और दस दस बजए नेक्स सब्सक्राइब को इंटर्नेशल से जो सुब सम्निवार होगा किताब का बिममचन होगा दस बजए इंडिया के टाइम की बात कर रहे हो आप हाँ है इंडिया सैटरेडे को जो सेम टाइम अभी चला थे तो यह आपका तो मैं उनको notify कर दूँगा और वो ready रहेंगे उस दिन के लिए then we will bring him on the program जी धन्यवाद बहुत बहुत शुक्री आपका मैं जुड़ा रहूंगा आपके साथ please continue your agenda thank you राज कुमार जी thank you thank you next अजयाइब सिंग जी अपना question अगर आप clear हो गया तो ठीक है नहीं इस और में बहुत देर से किसका सब्सक्राइब बात करूँ परियार साथ मेरे उसमें तो अजयाइब सिंग है अच्छे मैं तो उपर से ले रहा हूं चलो ठीक है देर तो इनको इनको जादा हो गया वैसे मेरे ख्याद में कटके साब का अब अभी अशोक सार ने बहुत बढ़िया बात की है और उनने इतने अच्छे पॉइंट्स हाजा कि है कि वह एक नया रिसर्च है वही हाल हम सभी का है मैं भी महारास गोवे में काम करता हूं सर आपने जो बता है वही बात हमारी इधर भी रिपीट होते ही कुछ अलग थोड़ा सा बदल करके वही इधर भी होता है लेकिन इसके उपर सोलुशन यह है सर जब हम बाबा साब का नाया या लएक कानदलान का पहला फाग है और भाद में फिर्टी सीक्स के बाद वाला जो नायाइटी फिप्टीश तक है दो भाग प्रमुख है बाबा साब के वक्त यह सारा फिजिकल फॉर्मेट में चलता था जैसे कोई भी अन्य अत्यचार होता था तो फिजिकल ही जादा होता था बाद में बाबा साहब के साथ भी ऐसा ही किया गया 1946 में जब चुना हुआ था कॉंस्ट्यूशन असेंबली का तो बाबा साब को जान बूचकर कॉंस्ट्यूशन असेंबली में नहीं जाना चाहिए इसलिए साजिस की गई थी और उसीर वाके ले ही चुन कर आये थे अब सिडूलकास फेडरेशन के बाबा साब ने करीब बारा से तेरा लोग खड़े किये थे ताकि असेंबली जो होती कॉंस्ट्यूशन असेंबली जो बनती वहां पर उनका ज्यादा प्रभाव पड़े लेकिन बाबा साब को कम वोट उनके कम वमेद्वार आने चाहिए इ उन्होंने इलाज किया इसके उपर कि अपना इंटरेश्ए योज किया उन्होंने स्टेट्स और मानग लिखा जो कि कॉंस्ट्यूशन अस्टेंबली को क्योंकि वो इलाजी नहीं था, उनको कांस्टुशन बनाना था, देश के भवित्वे के बारे में सोचना था, ऐसी बात बाबा साथ 1936 और 1932 में भी कहते हैं, कि हर सारी मिडिया, इवन गांधी और कॉंग्रेज भी बाबा साथ के खिलाब थे, लेकिन वो हारे नहीं, बाबा स सबसे ज़्यादा बड़ा जो जोर था, वो संगटीत करने के लिए, कुछ लोग गांधी और कॉंग्रेज के साथ जाते थे, जो बाबा साथ के साथ आते थे, गांधी कॉंग्रेज बाबा साथ के बहुत सारे कारे करताओं, वो तोड़ने का काम करती थी, लेकिन बाबा में उन्होंने 5-6 राज्यों में अपना बहुमत लाने की कोशिश के और बाबा साब को भर बड़ी सफलता मिली इसका राज यह की है जो आज विदे पीपल कर रहे हैं बाबा साथ सारी सभाव में अगर आप 1932 से लेकर तो 1938 तक Bombay Legislative Assembly में उन्होंने जो बील पेश किया था तब तब बाबा साब को एक ही बात करते थे वो लोगों को जुडाने की लोगों को संगटीत करने की और ऐसी ताकत बनी 1942 में बाबा साब की एक बहुत बड़ी ताकत हुई और लीन लिद वो जो थे वहां तब के जो गवर्नेट ज लेबर पार्टी का जो अधिवेशन हुआ उसमें 75,000 लोग सारे भारत से आए और अंग्रेजों ने ख़बर ली कि बगार विदाउट आंबेटकर यू कांट गो वित इंडिया फूचर विल बी इन दे हैंड्स आप अंबेटकर और वो बाद में 1946 के 1950 तक हमें पता है कि सव हम करोणों में हैं फिर भी वो नहीं रोक सके इसका मतलब यह है कि हम संगटीत नहीं हैं हमें पता ही नहीं कि हमारे पीड में कोन चुरा मार रहा है हमारी ही लोग अग्यान की वज़े से हमारी पीचे लग जाते है और उनके पक्स में चले जाते है इस वक्त एक ही काम जरू कर काम नहीं करेंगे तब तक हमारा भवित्व कुछ भी नहीं है अदर्वाइस जो अशोक शर ने जो बात की है वह खूल कर फिजिकल फार्मेट में आ सकती और भी अभी तो माइक्रो लेवल पर आगे सब आपका सियार खराब कर दिया जाता है आपको इनिवर्सिटी में कम र जान बूद कर पेचे डखेल दिया जाता है यह सारी बाते होने वाली है और यही मौका है नाइंटिन ट्वैंटिफोर तक अगर हम कहें दिल से सारे हमारे इगोच सारी हमारी अधर बाते सारे गिलेशिट पे जब तक हम भूलेंगे नहीं और इकटा नहीं आएंगे तो दो प्रकाश सिंग जी आपका पहले हैंडेश था प्रकाश सिंग जी परियार साब सभी को नाहीं बुद्धा जैभी इंट्रक्टों बीपे शोग जी मुझे सुन पा रहे हैं एक मिन देखें डाइन पर है वो बलाइन पर है लाइन पर है लाइन पर है लाइन पर है आप मेरा एक सीधा प्रशन है वीदा पिपल के रूप में मुझे आपके साथ में काम करने का आप से मिलने का आपको जानने का काफी मौका मिला है व्यक्तियद रूप से बात करके और सामुविक रूप से भी तो जो देश की आज इस्तिती है उसमें वीदा पिपल ये कहता है कि भ स्थापित किया कि हमें संग के रूप में स्थापित होना है जो 26 साल पहले हमें रास्ता दिखाया था जब हम इस देश के स्थापित होने में यह भी कहता है कि भारत के जितने स्थापित किया है लेकिन प्रणाम वैसे नहीं आई जैसे आने चाहिए थे अब वीदा पुपिल यह तैय करता है कि हम संग के रूप में अपने आपको पहले इकठा करेंगे कि इकठा करने के बद हमारी समस्ष्याँ का जो भी निराकरण है जो हम इकठा हो जाएंगे समस्ष्याँ का निराकरण शायद हो जाएगा लेकिन जितनी भी साथ ही हमारे जुड़ते हैं जिसे आपको मैं विशेष रूप से इसलिए इंस्पायर करता हूँ कि भारत में आपने देश ही नहीं विदेश में भी अपना जो योगदान दिया है समाज को एवेर करने में और जितनी चीज़ें आपने बताई हैं जो सॉलुशन बताएं वो बिल्कुल ऐसे हैं जिनका बहुत अच्छे सॉलुशन हैं लेकिन उनको में जितने जितने व्यक्तियों की आस्था पूर्ण विश्वास हुआ है कॉंसेट में वह वीदा पुपी के साथ आ करके उस कॉंसेट को और अच्छा करने में और उसको संके रूप में हम भारत में अपना कैसे स्थापित करें इसमें योगदान दे रहा है तो मेरा आप से अन्रोद और प्रश्ण यह है कि आप इसको किस तरह से लेते हैं वीदा पुपल को और इसमें किस तरह से हम सामोहित या एक साथ प्रतिभाग कर सकते हैं ताकि जो आशंका हैं जो समस्या हैं उनसका समाधान जो आपने सुझा है जो आप काम करते हैं 24 गंटे उसी रेकार से वीदा पुपल के हमारे बहुत सारे साथी 24 गंटे इस पर चिंतन करते हैं बात करते हैं और हम यहाँ पर पूरी तरह से बात भी करते हैं जो साथी हमारे पास आते हैं तो मेरा अलोध इस बात में है कि वीदा पुपल का जो concept है हमें संक्य रूप में स्थापित होना है और से हमें समस्याओं का समधान के लिए सामुहिक रूप से यह तै करना है कि कौन सी समस्या सबसे ज़्यादा है किसका solution क्या है और जब हम इस पोक्स के रूप में वीदा पुपल में इस पोक्स एक designation है और अगे अगे रूप एक स्पोक्स का डेजिशन जिसमें हम साथ दिन की मिटिंग करने के बाद में जो हम साथ छे दिन के एक्टिविटीज दोस पर डिसकस करते हैं उसमें सारे साथ ही स्पोक्स में आ जाते हैं जो वीदा पुपल के concept से एगरी करते हैं सहमत होते हैं और फिर समस्यां क्या है और समधान क्या है तो वहां पर उस इस्थिती में हम यह चाहते हैं कि आप जैसे जितने भी साथी हैं जो इस देश को डिसकस करते हैं इस देश को लीड करने कोशिश करते हैं इस देश में अपना समय दे पा रहा है लगाता जब से आपने हमने देखा है तो जब हमारे पास रास्ते बहुत कम बचे हैं, समय बहुत कम बचा है, उन इस्थितिये में सब का जो सामुहिक की यगदान है, वो सामुहिक यगदान तभी आप आएगा, जब आप जैसे जितने भी सक्सयत हैं जो देश में काम कर रही है क्योंकि आप ऐसे पहले गति हैं जिन которого me कभी बी किसी से पैसा नहीं लिया है क्यों ब्हुंआ है छितना मुझे जानकरी कि दें चला ने भात्रक पहसए लिया है पैसे का घू किया है लेकिन बी एसेस हो आइडिलोजी है जिसने पेवेक्टो सोसाइटी पे काम किया है और उसमें हर जिले में जो भी समस्याई है उसको बिलकुल जीरो ग्राण की रिपोर्ट ले करके और जो एक्चुल बेनिफिट हो सकता था वो वहाँ पर दिया है तो मुझे जो भी आप से सीखने मि भी तक जेसा आपने कहा है आप साथ में आगे बढ़ाएं और साथ में आगे बढ़ाने में आपका जो मारदर्सन योगदान और सहयो वह एक सब्सक्राइब यही मेरा प्रसन है ड़्टर बीपे सुझी से थैंक यू सुत्य प्रकाशी सॉरी टू इंट्रॉप्ट अगें अगर आप लंडन से लंडन इंग्लेंड से मिस्टर डी सी महें हैं तो थोड़ा प्लीज बताएं इंदी मीन टाइम यह धरम वहें हैं और यह काफी देर से जुड़ें मैं देख रहा था है इनको प्लीज आप अपना इंट्रॉट्रेक्शन के साथ थोड़ा कुछ बात रखना चाह रहे हैं तो रखें मेरी आवाज आ रही है आ रही है तो आज बहुत से इश्यू और बात हुई है बहुत अच्छा लगता है जो जतने भी लोगों ने बात की है वो इसमें एक बात है कि हम सभी अपने समाज के लिए बहुत फिक्र मन्द हैं जो बहुत जरूरी बात मैं मेरे दिमाग में करने की है वो यह है कि जो सिंसर की बात राजग увидеть कुम्हारा जी ने की है भूए हैnea जो सिंसर की बात है जो पनजाबी जो लोग है buns पास तो जो बुकलेट बहुत सी लोगों के पास पहुंची और पड़ी भी है हम जब उस पर बहस करेंगे अगरे सेचले को जो भी दिन वक्र हो तो अगर ऐसा होगो जो बुकलेट है वो किसी ना किसी तरह से सबी लोगों के पास पहुंच जाए तांकि उसको स्टडी करके हम कुछ नोट बना लें तो मैं समस हूँ कि उससे डिसकस करने का फाइदा बहुत हो सकता है अगर हमारे पास उसकी को हार्ड कॉपी या एफ डी एफ नहीं पहुंचती तो हमारी जो बात है वो शायद अदूरी ना रह जाए इसलिए मैं राज कुमारी से ये रिक्रेस्ट करता हूँ निवेदन करता हूँ कि वो उसका जो एफ डी एफ एफ की कॉपी है वो जो तने भी अफिशल्स हैं वी इदी पीपल्स के उन्हें सभी को पहले पहुंच जानी ताहिये था हलांके वो उतनी बड़ी बुक नहीं है अगर हमारे पास फैक्ट होंगे अगर हमारे पास पूरी बात चीत होगी तो हमारी जो डिसकेशन है वो बहुत अच्छी तरह से हो पाएगी और बहुत बेनिफिशल भी होगी अगर हम कॉपी नहीं पहुंच पास हैं तेकर मैं समतों के शायद अदूरी किसी भी तरह से हमारी जो बात चीता है जैसे है बाकी हम बातें करते हैं और हम हर बात को किसी ना किसी नतीजे पर लेकर जाने की कोशश करते हैं आओ मिलके कोशिश करें कि वो सेंसे जो सेंसे टू थाॉजन टूटी वन की है उस पर भी हम ऐसे ही गंबीर्टा से विचार करें और गंबीर्टा से लोगों को फाइदे की हमारी होन जो है हमारी होन इसकी ना को बडावा देने के लिए हम बहूस एच्छार करते हूंग करें और अच्छी बातें उसके बारे में सोचें मैं इतना ही कहना चाहतू हूँ अभी तो next century के लिए मैं पूरा इंतजार करता हूँ कि इस विशे पर बहुत जरूरी बात मैं समझता हो के होनी चाहिए बहुत बहुत धन्या बाद महें साब बहुत अच्छा आपने पॉइंट दिया है मैं कोशिश करूँगा खुद के उसकी ऑनलाइन वर्जिन जो बुकी है यह PDF वर्जिन है उसको इस ग्रुप में डाल दूँ तो बहुत आपने लिंक के साथ डालेंगे जो लिंक जाएगा न इनुक है तीक है तीक है कर देंगा ऐसे कर देंगे ठीक है तेंक भूट वर्य नाइस सुझेशन महें साब तेंक य। कोश्रा जी ड्डप्र राजकुमार जी मेरे पास आपका नबर है है। लेकिन है और आपको मेरे वर्ट्सेप नमबर से कॉल किया है, वह सेव करके उससे आप अपने वर्ट्सेप नमबर से करो ठीक है ठीक है कोई बात नेक्स्ट सत्यवान जी वैसे डॉक्टर बीपी असोग जी का अभी उन्होंने जुड़े तो है लेकिन प्रकास जी का सुना है यह जानिया सब्सक्राइब को मेरा सर्जी डॉक्टर बीपी से एक सब्सक्राइब को फॉन कर लो कि उनके कोशन आ रहे हैं वह यह ना कि वह ऐसे तो जुड़े दीख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब को टाइम देदो बैल साव कहले थे कि आदा पाना गंटे बाद उनका इंटरनेश्टल कारिक्रम ना बीएस बैल जी मेरी बात सुन रहे हैं जी सत्या प्रकाशी में सुन रहा हूं पांच मिन पे थोड़ा सा एड्रेस करें जो जो कुछ भी आप लोगों ने बात करी है और जो भी सुजेशन आए हैं जो कुछ फी क्वेस्टिन आए हैं मैंने बड़ी गंभीरता से सुने हैं मुझे कही बार यह ऐसा महसूस होता है कि हम लोग बाव साब अमबेदकर की जो कुरबानी है जा बाव साब अमबेदकर का जो अन्दोलन है उसको सही तरीक से करी थी और जब महारास्टा से करी थी तो केले महारों के लिए वो तब उनका संगर्श था तो धीरे धीरे जैसे ही उनको जो महसूस हुआ कि जह एक जाती का संगर्श नहीं है मुझे और जातियों को भी साथ मिलाना और मिलाना होगा इस संगर्श को बड़ा करना होगा तो दूसरी जातियों को दूसरे लोगों को उसके उसके बाद आप देखेंगे के जैसे ही आ बहुत साब में बहुत कर दो तीन सत्याग्राय करते हैं उन सत्याग्राय से बहुत साब को एक चीज का ऐसास हुआ कि अभी मैंने थोड़ा सा किया महाराश्टर में अगर मैं सभी दूसरी स्टेट में भी करूं तो मुझे बहुत ज्यादालाव हो सकता है उसी को ब्रोडर करते हुए वो दूसरी स्टेट में आए और दूसरी स्टेट में भी आ खर देखेंगे करते हुए बाहु साब अम्हेद करने नागपुर में एटीन नाइटीन ट्वेंटी जुलाइ को ओल इंडिया डिप्रेस्ट क्लास को की मीटिंग बुलाई थी और उसके बाद में उसको कुनवर्ट करना था और इंडिया स्टूर्ड कास्ट में तो उसमें सेवंटी फाइज लोग आये थे अब अगर हम देखें के बाहु साब की कमिटमेंट ओन लोगों को जनल लोगों को तैयार किया उनकी commitment तो 75,000 लोगों की presence होते ही जैसे ही जे नंबर अंग्रेज़ों के पास गया तो बावासाब अंबेदकर को उन्होंने अपनी राजसता में ले लिया और यही एक turning point था कि जैसे ही बावासाब अंबेदकर राजसता की कुरसी पे बैठे तो गंदी एंड जो जो पार्ट ती थी उन्होंने साथ में ही भारेश ओडो अंग्रेज़ों के खिलाफ जो नारा लगाया तो इससे मैं मैं लंबी कहनी नहीं करना चाहता हूं कि जो ताकट बावासाब अंबेदकर ने दिखा कर अंग्रेज़ों से सारा कुछ हासल किया था वो ही ताकट अगर हम यहां भी दिखा दें, तो हमें किसी के साथ लड़ने की जूरत नहीं है, किसी से मांगने की जूरत नहीं है, हमारी ताकत के हिसाब से हमारा हिस्सा देने के लिए गौर्मेंट्स अपने आप तयार हो जाएंगी, तो इनी बातों के साथ मैं आप लोगों का बहुत बहुत धन्याबाद, अभी शायद अगले हफते तक मैं और ज़रा दरुस्त हो जाओंगा तो ज़्यादा हिस्सा ले पाऊंगा लेकन मेरी मेरी एक बात यह है कि हम अपने लोगों को सिर्फ माटीरियल माटीरियल गेन के लिए तैयार ना करें एक मूवमेंट के लिए भी तैयार करें जैसे मैंने को बहुत क्लोजली देखा है पड़ा है कि आज उनकी अगर एक जोर्ज फ्लॉइड के मृत्व के उपर वो सारा आज योरॉप अमेरिका कैनेडा और अस्टेलिया जहां तक भी फेले हुए हैं पैरलाइज कर देते हैं तो यह उसी मूवमेंट का हिस्सा है जिसको हमारे काल ुए लोगों ने चलाया और उसके पीशे खड़े हुए हैं और उसके साथ संग में खड़े होकर अपनी ताकहत का प्रदरशन किया और अगर हम ऐसा कुष कर सकें तो मेरा अपना जे मानना है कि जो लोग हमारे भारत में हैं अगर उनके कोई आ उपर अत्याचार होता है तो जो लोग हमारे बाहर जो विदेशों में बैठे हैं, अगर वो उनके बीच में एक कनेक्टिविटी हो जाए, जैसे बीदा पीपल एक कनेक्टिविटी कर दे, तो हम एक ही वो इसमें अगर उसको उस दबाओ को बढ़ाएंगे, तो मुझे लगता है हमारे भी बहुत से मस ले हैं, वो हल हो सकते हैं, इन्हीं चीजों के साथ मैं सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद, जैभीम, जैवारा, थैंक्यू, थैंक्यू, बैल साब, और डॉक्टर बीपी असोग जी जुट चुके हैं दुबारा से, तो सबसे निवे देना कि अपना कुस्टिशन जो है न, तो इसके बारे में थोड़ा, मेरा भी कुशन है, लास में डॉक्साब से चलो, नहीं तो मैं वैसे भी क्लिर कर लूँगा, चलो, सत्यवांदी आप बताएं, आप बोलें, सर, मैं डॉक्टर बीपी असोग जी से के जानना चाहूंगा, कि इलिगल काम किसी भी, कोई भी कम् सोड़ा पीज, सर, हमारे जो सोसाइटी के आदवी है, किसी के साथ तू तड़ाक भी कर देता है, तो पुलिस वाले उसको भी उठागे लाते है, घरवालों को भी उठागे लाते हैं, और दूसरी कम्मिनिटी के कितना बड़ा भी अपराद कर दे, पुलिस वहां तक नहीं करते हैं, अब जितने भी थाने भरे पड़े हैं, हमारे गरीब बच्चों के भरे पड़े हैं, जब कितने बड़े-बड़े अपरादी, वहां तक कोई पहुच नहीं है, पुलिस की, ऐसा क्यों है, देखिया, वन दिरस्था का हैंगोवर, हर भाग में हैंगो, पुलिस में हैं, आपको लग रहा होगा कि फुलिस में है, जिस बेवार में जाएंगे, वन दरस्था रहां जोर, जो लोग बच्च्पन से अस्मानता सीखते हैं, उनके बेवार में, उनके कंड़ेक्ट में, वो मर्थे दम तक रहता हैं, और यहां तक कि मर्दे के बाद़े, जो चीज प्रिदा होने से पहले शुरूँ होगई, वो जहाती बरस्था उसको ट्रे इनिग देती है तो फुलिस में पहुचे का तब दी हैं, फुलिस इस सबसे कास्त क काहाई आव हो जो शरी में पहुचे का तब भी, रेवैनि में पहुचे का तब भी, और प्राइ재 शेक्टिय म यह मोइ ऊसर काद्म करते हैं और कई जगे क्या है सिस्टम हुआ हुआ है चाहे हूआ मेडिया के संग्यार में डाल करके और चाहे एक 56 तीन में डाल करके अगर आप प्रेसाद कोई हाइ एंडट्नेस हुई है तो आप तरंट उसका SCP का है तो Commission को Fix कर सकते हैं मानवादिकारायोग का मामला है, तो मानवादिकार आयोग को, ठैक्स कर सकते हैं, महीरा आयोग का है, तो महीरा आयोग को, और WhatsApp की इतनी अच्छी सुविदा है, अगर आपकी connectivity जैसे किसी भी गाहनवा, गाहों में या किसी भी महले के अंदर अगर connectivity अच्छी है अगर आपको चार पत्रकार जानते हैं चार retired पुलिस अधिकारी जानते हैं चार नेता जानते हैं चार प्राफिसर जानते हैं तो निश्चत रूप से आपके साथ क्यों हाई-handed action पर इसको द्वारा नहीं हो सकता तो वो देख लेते हैं कि हाँ ये बहुत tolerant है बहुत अकेला पड़ा हुआ है इसका कोई पूछना वाला नहीं है तो उसका लाब उठाते हैं और अन्याय करते हैं लेकिन जब उन्हें पता पड़ जाए कि ये आद्वी कानून के बारे में ज क्यलेंज करेगा तो पुलिस वाले हो चाहे कोई भी हो वो लीकल के एक्षन पर आते हैं इस थाए नेक्स्ट मैं थोड़ा सा प्रकास जी का साहिद दुबारा सर आपने सुना था प्रकास विगी ने जो क्या था मैं प्लीज रिपीट करिये मैं एक और वेमिनार में था तो वो आई-पैट पे रूब कर रहा था आपको मैनत बहुता बहीमानी की प्रकास जी थेंक्यू जी नौ उद्धे जबी नौ बताज़ें नौ पर प्रस्ट पहले लंबा था लेकिन अभी बीच में जो है चोटा एक लाइन में पर प्रस्ट आपसे आना चाहूँँगा बूजे आपके जानने का आपके साथ काम करने का जो भी मौका मिला जबी समय मिला है जो बी एसेस की आइडियोजी पीवेक्टू सेसाइटी जिस रूप में काम कर रही है कभी बी एसेस में कभी पैसे का लेंदेन डारेक्टी नहीं हुआ है लेकिन जब जो भी प्यूलित व्यक्ति हुआ है उसको लाब कहुंचाने का जो वास्तिक तरीका है उसको महां पर करते रहे हैं अपके साथ में तो उसके रूप में आप इस जो सक्रिया योगदान है क्योंकि हम संघ के रूप में स्थाफित होना चाहते है भारत में वीड बी ने हमारी लूलित संघ से है संघ की सथा किसी भी रूप में इस्थापित कर दिया है लेकिन देश को अगर हम लोग डिसकस करते हैं तो उस विवस्था में उस वीदा पीपल का जो सहयोग है और हमारा सामुइक सहयोग किस तहां से हो सकता है इसको प्रस्ण के रूप में आपके सामने रखता हूं तो आप से निवेदने कि इस विशह में जो आप या आप जैसे चितनी भी सक्सियत हैं उनको ट्रेस करने में उनसे बात करने में आसानी हो आगे को क्योंकि नि सब्सक्राइब करना जहां भी अत्याचार हो अत्याचार को इतना मजबूत कर दीजिए कि उसको लगे कि समाज मेरे साथ है और इसलिए हम लोग अपील करते हैं उसमें कि प्रीड को इतना मजबूत करिए और सोशली भी इमोश्टली भी और साइकलोजिकली भी हर तरह से उसको मजबूत करिए ना वो उसका स्वास्ता खराब रह पाए ना उसके बच्चों की सिक्षा रुख पाए ना मुकद में कि वो पैर भी मैं उसको दिक्कत हो ना आ इस तरह के अत्याचार हैं उनमें पीडित को जब मदद मिलेगी तो एक सोसाइटी का कोहेजन बढ़ेगा एकटा होंगे लोग बाग को तूंकि जो सरकारी पैसा मिलता है वो इतना पैसा नहीं मिलता और बहुत ही इसके बाद में मिलता है लेकिन समाज का कोहेजन बढ़ान उसको एकलोरी ऑल जो वर्ण वियस्था के चितने भी पंक हैं उनको पहचान करके वोचाहेज किसी को रहन करनाओ चाहेज किसी को चोहान साथ जो सब रोग न बढ़ेगा इतनी कि सब्विशं बादा पैसे चाहाएज गालियों से investig की स。 उसको पकड़ना है कि वो वानवास्ता कहां से प्रहती हुई उनके मुहावरे लोक्तियां उनके चुटकले सब में चाती बात बुसा हुआ है तो बीएसस आइडियोजी ये कहती है उसको एक फिल्टर कर दीजिए बिल्कुल वानवास्ता को अपने कारे से अपने भाशा से अ जैसा खुबसुरत है और देखिए बनिये की तरह से पैसे कमा रहा है और ये कितना नीचता कर रहा है जैसे चमार कर रहा हो चोरी चमारी करता है जो इतनी जगे फैला हुआ है डी एने में घुस गया है लोगों की बीएसस आइडियोजी ये है कि उसको फिल्ट्रेशन करके हर समय हर जगे उस से ललना है उसको खतम करना है उसका विरोध करना है टोक करके कोई ऐसा नहीं है कि वो कहीं पत्थर बाजी करनी है लेकिन टोक अठाक ही करनी है मैंने देखा बड़े-बड़े सिर्ट सुनके सामने कोई भी कह ज़ता है ये चोरी चमारी का काम इसे बन किये क्या आपको यह भाशा अच्छी नहीं लिखती अगर आपने टोग दिया तो निश्यत उतसे खतम हो जाएगा ट्रेंड के अंदर पहरे पूछते थे लोग बाग अभी भी कुछ पूछते हैं कि आप कौन लोग हैं तो आप तुरूंट जाठी हैं कि क्या मतलब है बाइल डिगरी पूछिए हमारा पद पूछिए हमारा पता पूछिए वाट वी वांट वास्क तो कई बार ऐसा हुआ एसी वन तक में लोगों ने हम सब पूछा प्लाइट में पूछा और उनको जब काईदे से डाड़ दिया तो एक दो और लोगों ने भी सुना और लोगों को लगा कि हाँ यह सवाल अब यात्रा में नहीं पूछा जाएगा यह सवाल दफ्तर में पूछना मुछिल हो गया है यह सवाल अब किरायदार से मकान मालिक नहीं पूछेगा तो जहां आप ऐसा हट करेंगे हर जगे विरोज करेंगे तो निश्चित रूप से एक दिन में कबर हो सकता है यह है इसको आपका जो है किस रूप में जो है वो रहेगा ताकि हम लोग और अच्छे हम आपकी मीटिंग्स पर चाहाए अफ्लाइन हो चाहां ओनाइन हो वहां आने का प्र्यास भी करेंगे ठरूनेशन की बात है तो डोनेशन भी देंगे और अपील करने की बात है तो अपील भी करेंगे और किसी की अगर help होनी है एस police officer या किसी भी अन्य विभाग में होनी है हम अपने links के द्वारा directly और indirectly harassment के cases में atrocity के cases में और education help के cases में अपनी चम्तानसार भी help करेंगे दूस्तों की चम्तानसार भी help कराएंगे डॉक्टर बीपियसोग जी थैंक यू थैंक यू डॉक्टर साब बीपियसोग जी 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 जो बीएसस की आपने ideology बताई है आप की जो मैं समझा हूँ वो यह है जैसे कि सभी लोग जो संग्ठन है या सभी तरह की लोग है वो यह कह रहे हैं कि अगर हमारा कोई पीडित है तो उसको पैसे से मदद करनी है अगर हमारा कोई पीडित है उसको कोट में मदद करनी है किसी को मारा है पीटा है तो उसको सपोर्ट करानी है कानून की कोई हमें अगर बत्तर जी कर रहा है तो उसको arrogant होके जवाब देना है और ये सारी जो बाते आपने बताई हैं इसमें बढ़ चलके एक हमारे आई सबसर है उधर राजसेकर बंडू जी उन्होंने एक किताब भी छबाई S.C.S.T. Act की कि अगर किसी के साथ में कोई उत्पिरन होता है तो इसमें Act लिखे हुए है उन्हों को एपलाई करना चाहिए और ये छोड़ छोड़ी बात है और फिर हमारे जो वकील आए उन्होंने ये कहा कि आप चिंता ना करो हम पोर्ट में आपके साथ हैं और क्या क्या हुआ है हम आपके साथ लड़ेंगे मगर जो ये वीदा पीपल है वो वीदा पीपल ये कहता है कि भ आप हम ऐसा मरो गई और उसकी आप त्यारी कर रहे हो और बड़े जम के त्यारी कर रहे है और ये जो वीदा पीपल वो ये कहता है कि भाई आप खटे हो जाओ अब आप कोड के इस तरह आजाओ पीटने वालों में अब आप इस तरह आजाओ उन से ये पूछने वालों में कि तू बता तू कौन है अब आप इस तरह आ जाओ क्योंकि ये चमतकार हो जाएगा जो पहले 2600 साल पहले था जो पहले 1000 साल पहले था ये 500-700 साल पहले से तो घटना घटी है हमारे साथ में जो इत्यास कार है पटिल साब वो कहते हैं ज्यादा पुराना नहीं है जो हमारे अभी बनी है ये नाम भी अभी आए है तो वीदा पीपल का जो कंसेप्ट है वो कंसेप्ट है कि भाई हमको पिटने की त्यारी नहीं करनी है जैसे एक लड़का है जहां भी कोई पिटता है जहां मारा जाता है वो अपना पता नहीं कहां से उसने गाड़ी वाड़ी लेला यह पहुँंच जाता है अरे भाई तुम कर किया निये है तो मेरा आपसे है और जो है वह वो पुरानी शबिसो साल पुरानी इस निया लिए हमने समद संकी कि भाई अब तुम जा के अपना वो बनाना कि यह स्थी एक्टोश्टी एक्ट अब हमको चाहिए हमें नहीं चाहिए हम इखटे हो जाएंगे तो हमको इसकी आवश्कता है नहीं है फिर तुम वकील ढूंडना कि भाई मुझे बचा लगा है हम उसे स्थिति माना चाहते हैं यह है सर दाने मैं आप आपकी बात का स प्रियास करते हैं कि उन्हें जानकारी करा है कि 96 IPC से 106 IPC उनको पावर है आत्मरक्षा के अधिकार की वो अपने आपको बचाने के लिए अपनी बीवी को बचाने के लिए अपनी संपत्ति को बचाने के लिए बच्चे को बचाने के लिए वो दूसरे पर उतना वार कर सक चाहिए च्छे हेल्वेट हर घर में होना चाहिए यह और आत्मरक्षा के संब्धने उनको जानकारी भी देते हैं यहां तक कि चाहें बहुत ज्यादा दिक्कते हैं तो आप गली के दर सीसी कैमरा भी बनाईए डिफेंस मेकेनिजम होना और आत्मरक्षा का अधिकार यह संवे दोगों के उपर कि आपके पास एक डिफेंस मेकेनिजम है डिफेंस मेकेनिजम की कमी होने की वैसे बहुत से देशों में हमारा बुद्धिस्म जो था वो टिक्लाइन पर आया और बहुत से देशों ने जहां पर कुंग फू तग्यार किया जूडो करारी तग्यार किया वह जो बैस्ट डिफेंस है वो है इखटा होना यूराइट होना अगर आप यूराइट हैं तो आपकी आवाज में और आपके भ्रह इतना होता है कि अगर आपके पास लटक भी ना हो रापता के लिए बच्चा भी और कहीं घूमेगा तो उसकी मत लिए और सबसे आसान तरीका है कि आप यूराइट हो जाईए फिर उसके बाद आप भी रखिये मत रखिये सब आपका तो क्योंकि यही चिए सग्च्न का तज़ीका है और संग्ों में जो लोग रहते Iya है के वह स्वच्छ रहते हैं। हमारे हमारे गाओं में सारे चाप खरते होते हैं दो जाट आटा कर बहुत जरूरी है देखो डाक्टर साहब, पुलिस वाला अकेला भी जाता है, और कितना धाकड़ा आत्मी हो या चार आत्मी हो या पचास आत्मी हो, उसको कोई हात नहीं लगाता था क्योंको उन्हें पता है कि उत्गा इसमें की रह बहुत मारे गया अप जहां पुलिस वाल जो तॉ दियार होता है वहाँ फिर कम हिंसा की आवशक्ता क्यों सब्सक्राली कि अगर वख सब्सक्राइब हमारा sentence है उसमें कोई contradiction नहीं है आप सही कह रहे हैं हम तो सिर्फ इतना कह रहे हैं कि सर हम तो defense जो assembly है उसको defense बांते हैं क्योंकि हम धेक एक आद्मी से बच्छे उससे बैतर है कि हम सारे होने के लिए मना नहीं कर रहे हैं उससे कंट्राइक्शन ही नहीं लेकिन अगर कोई अठेक करता है भगवान बुद्धने भी कहा है कि दुष्ट को सजा दो अगर दुष्टा करेगा कोई डंडा मारेगा तो आपको कानून अधिकार देता है इसका परचार करने में दिक्कत नहीं है अधिकार मैं कुछ बोलना चाह रहा हूं सर एक यह डिस्ट्रिबेंस बहुत होती है पिर रोक रेता है है नेक्स्ट मैं बीडी चौदरी जी है काफी सीनियर आपना प्रेशन पूछ लें आ सर बहुत बहुत धन्वाशन सर बीडी चौदरी जी एक एक मिनट थोड़ा समुझे एक गंटे प्रेश्ट जी जो गन लैसेंस और यह बात करते हैं तो हमारे को तो कुछ मिलता नहीं है क्यों ना ऐसा कोई बनाया जाए कि किसी को इना तो ज्यादा बैटर है किसी को भी नहीं लाओ लो इसमें लोग तो इतने उसमें है नहीं ना गन नहीं चलाने बाते हैं तो चलाने जोटनी पड़ती है अगर वो दिये ही ना जाए ना जिनको जो अब ले रहे हैं वो तो ऐसे लोग लेते हैं जो एक्चुल में जो मतलब गलत करते हैं अगर ऐसा कानून या कहीं ऐसा किया जब वहाँ पर गॉर्णमेंट तक जाए कि गन वगएरा इसे यह दीन आ जाए ऐसे मतलब किसी को भी नहीं दी जाए वो है वो कानून है लेकिन प्रभावशाली लोग प्रभावशाली ले लेते हैं यही तो कह रहे हैं जिसकी क्राइम हिस्ट्री है उसको गन राइसेंस नहीं म कि अगर सब मुझिस सुसाइटी हो जाए तो हत्यार वे माइक्रो का कॉंस्पेरेसी का हिस्टा है यह थी हम लोग जिकर किया था कि लाइसेंस नहीं मिलते हमारे लोगों पो जब लाइसेंस नहीं मिल रहे तो इसलिए हम लोगों ने लाठिया उठाई जान पूर्में ठाग हो गया लड़ने ही नहीं आए लोग जब देखा कि इनके 50 घरों में 300 लाठियां हैं 300 टॉर्च हैं 300 सीटी हैं 300 हेलमेट हैं तो एक उनका सेंडेकर हो गया अच्छा खासा और उस दिन से ठाकुरों ने उन पर अटेक करना बंद कर दिया एक भी शगडान हुआ है नहीं पढ़ेंगे बैलर्स ऑफ आफ वर ही शांती करता है यह नहीं कर सकता कि जो इस त्री करना है फो और दिया यह इसलिए लूज कहता है कि संग की जो पावर है वह बहुत जादा है और दणे क्लिए सब ड़ता होना पड़ेगा तब ही बिरिद्व मावर भनेगा बिल्कुल ब अपना कुछ रखेंगे आज दन्वार सर तर मेरा जैभीम सभी को इसर मेरा एक निवेदान है हमारे डाक्टर भीपियसों सर से इसर ने जो नंबर डिस्पिले किया है वो नंबर को मैं कई बार मिलाया वो मिलता नहीं है तो अभी मैंने अपना नंबर छोड़ा है सर चैट बॉक्स में तो एक तो मेरा ही निवेदान है दूसरा सर हम लोगे आपने जो बात बताई बहुत अच्छी है अस्त्रों सस्त्र दो चीजें हमारी संग की ताकत को बढ़ाते हैं अगर हमारा संग भी है और अस्त्र सस्त्र न संग भी हमारा होना चाहिए संग सकती तो संग वास्त्रों सस्त्र होंगे हमारे पास वीडी चोद्री जी वीडी चोद्री जी बुद्ध ने ग्यारे प्रकार का डंडा छुरी दिया है विने में सत्थक डंड बोलते हैं बुद्ध ने दिया है ग्यारे प्रकार का छुरी औ यह जो संग में हतियार है प्रंपरा भूद्ध की है आप रख सकते हैं यह हमारे अगर आप बुद्धिष्ट है और आप चाहें गज़र्मेंट उप इंडिया से तो इसको इसको लिगलाइश करा सकते हैं आप यहां पर यह है कि अगर हम संग बना रहे हैं तो संग में अगर हमारे पास अस्तर नहीं होंगे और सामने वाले संग के अस्तर होंगे तो हम पराजित हो जाएंगे फिल्कुल है वह हमारा स्ट्रॉंग होड नहीं रहेगा एक तोग है हजारों हजारों बंदू को पिछे हटा देगी एक तोग हां दूसरी बास सर मेरा जो है हम लोग यह चाहते हैं सर दाक्टर साथ से कि डाक्टर हमारे देश में कितनी समस्या हैं उन सारी समस्याओं की जननी एक समस्या है वह समस्या है हमारी जो कणमान नेतागर है वह अलग लग चुनाव लड़ना का समाधान कैसे किया जाए सब चुनाव लड़ना तो अधिकार है लोगों का और 4000 पार्टिया है सभी की जनरल वालों की पार्टिया भ सफलता से सुरक्षा रखेगा उसी को फिवर करें जो ब्रहम की सितिया पूरे देश के अंदर है और समी के लिए है लेकिन जो लड़ते रहेंगे और उनके साथ हो जाती है कोई भी नहीं पार्टी बना के आता है पार्टी बना लिए अगर थोड़ा सक्क्रिय होगा समाज में तो उनके पुराने उनके जो समर्थक होते हैं वो उनका साथ देने लगते हैं समाज तो नेताओं की वज़े से बट रहा समाज में संग की सक्टी में नेताओं के अपसमें एक जुटना होने की वज़े से सक्टी विक्री हुई है समाज लेकिन उसका कुछ इलाज नहीं कर से ना डेमोक्रेसी महरा आदमी का अदिकार है हैं तो हम जन्ता लोग सार मलोग का सत्यानाज करते रहे नेता उन्हों नहीं कर सको तो इन जम्मेदारी तो हम नेताओं की ज्यादा दिन्म दिए है कि अधिकार खतम हो रहे हैं देश में तो क्या जनता के लोगों को बोलना नहीं चाहिए बीदा पीपल को बोलना नहीं चाहिए लड़ रहे हैं तो इसलिए कहा गया है कि सभी एक गाई है कि अधिकर रहे हैं इसका को पहचाना सीखना होगा कि कौन उनके रिप्रेजेंटेशन को उनके समिधान को उनकी गरिमां को उनके अस्तित्र को कौन बचा सकता है किसका हिखास एक्सा आप्याई कैसा रहा है यह विजडि democrat को अपलाई करना ही करना होगा पार्टियां में पूरी दुनिया के अंदर बनी हूई यहाँ तो है नहीं आ आग यहां और में वहां वी하는데 पर्टियां बनी है एक्स्टर देखिए वो वोटर जो है ना वोटर पो जागूक हो डएगा वोटर जब जब जागूक हो जाएगा और नेता की छी प्हचानना पड़ेगा अभी दिक्कत यह है कि वोटर हो गया भक्त बहुत ज्यदा वोटर ये पाइचानूने जाहेhou कि सी जो अच्छा होता है वह जाकर के संसद में जैसे दातों के बीच में जीव होती है ना सर जीव जादा नात से कट जाएगी वह हमारा एक गो जो इमानदार आदमी अच्छे आदमी हो जाते हैं फिर उनकी बोलती बंद हो जाती वहां उदितराज जी बहुत ज्यादा देंगे म जीव सरकार में पहुंचा हो आप लोग इस पर रिसरच वर्क चला है और बारे साल रिसरच वर्क किया इस पर हमने फिर डिबेट लंबी हो जाएगी कि इस पर अलग से डिबेट रखेंगे किसी दिन कि हमारे नेता क्यों डिच करते हैं डाक्टर साब मैं आप से मुलाकात करना चाहता हूं ठीक है सर बहुत वैलकम बहुत वैलकम आपकर ना हो डाक्टर असोग एक परसन बड़ा मैदार आया उसका जवाब दीजे थोड़ा स जी जी तो बात समझ में आती है हमें कि क्या बोलते हैं हर पार्टी ने अपने भक्त बना रखें और सारी पार्टीयां सारी पार्टीयां भारत में भक्तों से चल रही है तो उन भक्तों का क्या अलाज किया जाए चाहे भक्त हमारे हैं चाहें उनके उनका क्या अलाज किया उन्हें कैसे जगाआ जाये यह बता आए अगर भक्त को जगाना यए सिर्फ अहांथ देखिए जो रिप्रिजेंटेशन है पृते निश्ट। वो तरह करेगा अगर भक्त को यह सिखा दिया जाए यह किलाए जाए कि पृत्थ निश्ट। खिलाब जौ है, वो तुम्हारा दुश्मन है. जो स्रमीधान के खिलाब है, वो तुम्हारा दुश्मन है. तो काम करेगा. Otherwise, वो सिर्फ अगर अपने नयक पूजा करता रहेगा, माह नयक पूजा करता रहेगा, तब दिक्कत होगी. और इसा हुआ है कि लोगों ने कसम खानी शुरू की है गाओं गाओं में 10-20 भी लोग इखटा होकर कसम खा रहे हैं कि हम किसी भी दशामें किसी के भी कहने पर सम्विदान विरोधी को और आरक्षन विरोधी को वोट नहीं देंगे तो उन्होंने भक्ती खत्म करनी शुरू कर दिये और इससे बहुत बड़ी आशाएं है और यह जो आपका सवाल था ना भी चौदरी साहब का बड़ा अच्छा सवाल था कि हमारे नेता डिच क्यों करते हैं उसका जवाब है बहुत अच्छा जवाब है थोड़ा लंबा और निश्चित रूप से फिर लॉयल और एक्सेसिबिल रिप्रेजेंटेटिव पैदा होंगे इसमें रिसर्च वर्क किये हमने दोजार तीन से स्टडी की थी शुरू किताब भी लिखी इसमें इंडिया रखा जाए कि हमारे नेता क्यों धोगा देते हैं इस मीशेपर मैं जाओंगा उसे ने उसमें गंटेक टाक होगी उसमें विजय मानकर जी को भी बलाएंगे उनका भी बहुत अच्छा वर्केस के उपर हाँ नहीं नहीं सबको बिलकुल ओपन रिज़े मानकर जी ने भी काफी उन्होंने तो जो बिल भी दिये हैं उसमें पालियामेंट के थे तींचर बिल दिये हैं इसकी एलेक्शन दिफ जिफॉर्म के बिलकुल सर सुदीराजी बुलाईए उनको एक दिन बिलकुल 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 राजबीरीज जी का हैंड रेज है थोड़ा इनका प्रफेंस दे क्या पूशना चाह रहे हैं जी जो बार से बात मेरी आवाज सुन रहे हैं आप धन्यवाद जी अमेरिका के सविधान में जो सेकंड अमेंडमेंट हुआ है राइट टू आर्म्स वो यह है भारतिय सविधान में राइट टू आर्म्स की कोई प्रोविजन नहीं है और अभी जैसे बीपी अशोग जी ने बताया कि कुछ खास को ही वो मिल पाता है शहस्त्र लाइसेंस का जो प्रोविजन है और उसके साथ शहस्त्र भी मतब कुछ खास वर्ग को मिल पाते हैं आम आदमी को नहीं मिल पाते हैं एक नेचर्ल रूप से उन वर्गों की सुरक्षा पर ही प्रशंचिन है करके और दूसरों को आथोराइज करते हैं कि वो उनके अधिकारों की रक्षा करें सुरक्षा करें और यह भी देखा गया है कि इवन जो लाउ इनफोर्समेंट एजेंसी है वो भी जो गरीब है जो वंचित है उनका साथ नहीं देती है क्या भारतिय समिधान में भी अमेंडमेंट द्वारा शस्त्र का जैसे यहां पर सेकंड अमेंडमेंट है राइट टू आम्स होना चाहिए तो इस बारे में आप थोड़ा मांग दर्शन करें थेंक यू देखें जो राइट तो आमस है वो नहीं है लेकिन जो डिफैंस है आपकर राइट तू प्राइवेट दिफेंस उस्पावर है और लेकिन और लेकिन व्यवारी ग्रूप में नहीं मिलता है और डेमक्राइशी के अंदर पावर है पार्लियमेंट को वो ऐसा राइट दे सकती है लेकिन ऐसा राइट देना आपने एक बूम रेंग भी साबित हो सकता है उससे बढ़िया है कि जितने लाइसेंस मिल रहे हैं उसके अंदर रिजर्वेशन लागू हो और पचास लाइसेंस खतम हो जाएगी उस तरह की और फिर दिक्कत नहीं आईए कोई तो वो प्रभावशारी लोगों को ही मिलता है नेताओं के भाई वतीजों को मिलता है और वाय सेंसेंस कैंसलेशन भी बहुत ऐजी होना चाहिए अगर लाइसेंस मिल राएकी तो टुर आख यह पूंतलिया अड़ी होता है और लाइसेंस मिलने के भी कपेलए कि लग लिएसेंस कैंसलेशन की तो बहुत जादक है है इसका कोई लिमिट है क्या है लाइज की अगर कैसी है नहीं है बिसे बेग तो नहीं है यह लिए इस परूल रहुं है तो उसके नाम नहीं हो सकता है ऐसा ऐसा कोई रूल नहीं है लेकिन ज्यादा एज बेमानलो 80-90 साल का आदमी अपलाई करता है तो जनरली उसको लाइसेंस नहीं देते हैं पुलिस उसमें रिपोर्ट अगेंस लिखती है कि अब यह लाइसेंस की सुरक्षा खुद नहीं कर पा अब आपको रिपोर्ट लिखामानी मी नहीं आती समाज में बताओ हद दो रही है जी आप अपने फेवर में रिपोर्ट लगवाले ना आई उसे बता तो दिया वह उसकी इच्छा है वह अपने आप आपकी फिर्म लगा देगा अगर अप्लाई करता है तो उसको मुश्किल मिलेगा ने अप्लाई नहीं करना है अल्रेडी है तो वह सरेंडर नहीं होगा वह उसके मरने के बाद ही सरेंडर होगा अच्छा मतलब वह यह नहीं है कि एज होगी तो वह बना रहेगा अधिन्यू हो जाएगा हूँ अधिन्यू नेक्स्ट हैंडियार के थोड़ा ब्रीफ में अपना दो तिन हो रहे हैं और याजी और यूएस लाल इंडक्टर शूब जी से मैं जानना चाहूंगा जैसे उन् । अपर मैं है आम है माइक्रो ऑर मैक्रोकॉंस्पिरेसी स्किरमने है सर ये स्टेट Mul ====omena कि पॉस्पिरेसी हैं अगर हम यह मान के चलते हैं कि पुलिटीकल पावर में आने के बाद हम शीज को कंट्रोल कर लेंगे तो नमने चाहंगा कैसे प're D. जैसे आपने बताया कि एक मानसिकता बच्पन में ही डेवेल्फ हो जाती है, जो घर से ही उसे सिखा दिया जाता है, तो उसको प्लिटिकल पावर आने से, उसको कैसे हम कंट्रोल कर पाएंगे, first question में रही है, और second question में रही है, सर से, जो आप बता रहे हैं कि मतलल, self protection के लिए आम सजना, सब्सक्राइब तो दंडे लाठी से लेने से पर आफ्टर जो है उस consequences को जो भोगने की शमता हमारे समाझ में नहीं है तो उसका समाधान कैसे किया जाए देखिक पहले जो आपका सवाल था, माइक्र कॉंस्पिरेसी को ले करके है, आतरक्षा वाला बाद में कीज़ करते हैं, दोना बहुत बड़े-बड़े सवाल है, देखिये, माइक्र कॉंस्पिरेसी जो बंद होती है, वो उस से में बंद होती है, जब पॉलिटिकल पावर के बाद में, यूरोक्रेसी में, जूडिशरी में, और एक्जीक्यूटिव में, जब ऐसे लोग आते हैं, जिनकी एकाउंटिबेटी ये रहती है, और खास्तोर से वो ऐसे वर्गों से आते हैं, जो एमपैथी रखते हैं, जैसे इस तरह को देखने को मिला, पर जब बीच में परटिकल चेंज हुआ, भी इसकी गोर्वर्मेंट आई, तो बहुत से जो केसिस थे, जो गैंगरेफ वाले थे, वो बंद हो गए थे, और पिशाप पिलाने वाले केसिस बंद हो गए थे, अला कि ऐसा नहीं है कि कोई बहुत ज़दा लाइसेंस मिले हों, या बहुत ज़दा बाट हों, लेकिन एक साइकलोजिकल वो रहता है कि सो का ट्रांसफर्स, स्पी का, डीम के ट्रांसफर्स, इस तरह के लोग आएंगे, और जो जनरल वाले थे, वो भी साब्धान हो गए, कहां उपर पॉलिटिकल बैस बहुत इस तरह के बैठा हुआ है, वो चाहें कुछ कहे न कहे, तो अंतर पड़ता है उसका नीचे भी, और आज जैसी जह इस्तिती है, उसमें यह है कि जब हिरेस्मेंट हो रहा है या कोई इलिगलिटी हो रही है, तो वो जाकर के जूडिशरी में जाते हैं, लेकिन जूडिशरी के अंदर भी लोग ऐसे बैठे हुए हैं, जो रिजर्विशन खतम करने पे लगे हुए हैं, और NTSC या anti-minority decision दे रहे हैं, तो उनके decision में उनको डर नहीं है, कि कोई political boss या संसद हमारे decision है, उसको बदल देगा, लेकिन Parliament को power है, कि Supreme Court हो चाई गोड हो, उसके decision को बदल सकता है संसद, लेकिन जब संसद में आपका जो representation है, वो representative ही चुनायाता है उस बदल सी पर, जो unreserved categories आते हैं, reserved category के जो representative हैं, actually they are representatives of unreserved categories, because most of the personalities have maximum population of SEs, about 30 or 40 percent, तो वहाँ पर जो candidate जीता है, वो जीता है जो unreserved voters हैं उनके द्वारा, तो उसको ये मालूम रहता है, तो बहुत वीक रहता है, वो वहाँ संसद में भी चुपी रहता है विल्कुल, जिन लाजर constancy हैं, वहाँ vote की value कब रहती है, और गर smaller constancy हों, वोट की value जदा होगी, और वहाँ पर हमारे loyal और accessible, हमारे political bosses जाएंगे, और एक बहुत बड़ा political change होगा, जिसकी वज़े से, जो भी चरी में और भीडो करसी में, बहुत बड़ा प्रभावशाली कदम होगा, और उनको लगेगा, कि हम अच्छे से, हम अच्छे से काम करें, नयाची तरीके से काम करें, अच्छे से काम करें, आज तो यह सिती हो गई है लोगबाग, आपको एक case ऐसा बताता हूँ, जो पूरे इंडिया के नजर मैंने, आगरा की consistency है, रिजर्ब consistency MP की, जो शोल्ड कास ही consistency है, और टूनला भी थी, एक ही व्यक्ती, तूनला से चुने गए पहले तो MLA, और वही फिर MP चुने गए आगरा से, और वो शोल्ड कास नहीं है, इस बात को decide नहीं किया जा पा रहा है, अभी तक बहुत दिन होगए इसको, कि इनकी ब्रादरी कौन सी, जबकि उससे पहले भी MP रह चुके हैं, हाई स्कूल इंटर्ट पेस्टी हैं, उनकी ब्रादरी आज तक देखने में कोई भी नयायल है, कोई भी जहांचा दिकारी, आज तक इसको decide ही नहीं कर पाया, जबकि वो आँ देखने के decide हो जाईगी, अगर कोई अनपड़ और बिना एलगी पास किया भी आदबी, उनका हाई स्कूल सर्टिकेट दे दे, देख ले या उनके पिताजी मम्मी की वरादरी की जानकारी कर ले, या उनके गाउं चला जाए, लेकिन वो तारीक पे तारीक पे तारीक आ रही है, अगर आप प्रक्षा के अधिकार में आपको प्रडेक्शन भी मिलता है, अगर आप भी पगड़े हुए हैं, अगर दूसा भी लाठी पगड़े हुए है, और आपके घर पे कोई आया है, आपी करोनी में कोई बगज गया, और आप से क्लैश हुआ है, वो मारा गया, तो आपको राइट टू प्रडेक्शन मिलता है, आपके मौले हो मारा गया, इसका मतलब जो आने वाला था, डोमिनेंट कौन था, और एरोगेंट कौन था, जो आ रहा है बाहर से, तो निश्चित उप से, और उससे रखने में कोई गुराई भी नहीं है, लाइसेंस लाइटी का, लाइटी का लाइसेंस नहीं लाइना, हेलमेट का लाइसेंस नहीं लेना, तौर्च का लाइसेंस नहीं लेना, लेकिन ये डिफेंस मेकनिस्म है, अगर किसी कैमरा लगा रखा है अपने रोड बर, तो बहुत बड़ी चोरी भी, अपरादी भी, डेकेटी भी और अत्याचारी भी, इसको भी फ़र्ट करता है कि हाँ, लेकिन जान तो बचेगी, मुकर्मा तो बाद में लडा जाएगा, और फिर हाथ पर हाथ धर के बैटनेंस तो फाइदा नहीं है ना, कुछ, कानून साथ में है, राइट टु लिबर्टी आपको सम्मिदान भी देता है, जान बचाने की बात जब आ जाती है, तो एक मिर्चिपूर का कांट भी जाद आ जाता है, कि जन्होंने जान तो बची थी, पर वो अपना गाउं में गुसने के लिए उनको प्रटेक्शन देने के बाद भी, वो गाउं में वापस जाना नहीं चाहते थे, और अफिर्फिर्बी, डाथी रख सपरीज सब्रस इसाब सेंदुर्पदेनें जो आपने प्रटेक्शन मेगानिजम बताया है, वो इतना असान था, यह डौक्टर साह इस बाद को क्यों नी समझ पाई? सब्सक्राइब बनाई है ना शांति सुरक्षा दल बनाया था इस्थापना की थी उसकी आप देखिना उसको बावा साब ने तो परफेक्ट काम किया है उन्होंने कोई चेतर छोड़ा नहीं है सम्ता सहनीजल बनाया था इसे ही लक्स के वह रक्या स्टेबीज किया था दूसरी बात सर्व शोग आपने बहुत अच्छी बात किये बावा साबने जो इसके बारे मेकानिजम जो बताया है बावा साब कहते हैं कि पहली बात यह करनी होगी संगटी तो होना ही होगा लेकिन द हो जाते तो समाज के उपर अपने प्रवाद पर जाता है दूसरा आपने जो कहा कि यह 오른ち पावर में आ जाता है जैसे बीएसे फीर पी पाउर आई थी त में फंटë ओल जा जाता उसी तरह intellectual class का भी impact होता है इसलिए तो हम लोग intellectual लोग ही अगर जूर जाते है चाहे संक्या में कम हो लेकिन प्रभाव बहुत पड़ता है इसलिए हमारी ज़्यादा जिम्मेदारी है सर इकटा आनी की और आज social media की विजय से आपकी आपकी बात बहुत दूर तक जाती है छोटी से चोटी seminar और webinar जो है इन विकम्स इंटरनेशनल seminar और इंटरनेशनल रोग शॉप और फिर idea तो आप ही देंगे ना जो intellectual से वही idea देंगे ये जॉनपुर में experiment किया था हमने 300 लाठिया बटवाई थी पटेलो के महले में और ठाकुरों ने उस दिन से आज तक भी जगडानी किया हुने और फुल इस वाले भी समझ गए वहाँ जो थे चोटी वाले तो भाई तुम्हारे पास भी लाठी है तुम्हारे पास भी लाठी है लड़ना मत हमारी नौकी चली जाएगी और वहाँ फिर चोटी और खुल गए यार जा करके इसको देखिये जो intellectual class के लोग हैं कुछ media में भी आने लगे हैं कुछ social media में आने लगे हैं तो वह हमारी बात भी उठा रहा है और कोई भी जो thinking human beings है जो intellectuals है एक तरफ तो ऐसे लोग हैं जो superstitious को भाव दे रहा है पर्यार साब जी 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 जै भीण सर मैं कराँ सर ये इस तरह कि कि जो हमारी discuss होई है जो वारता पर चलती रहेंगी रात भर भी चलेंगी निसकर्च नहीं निकलेगा एक बात जो माना भी डाक्टर ररसोक सरध्र भी माना और आप सुस्यृइरासी ना कहा कि अंद्भक्ति मिटाने के कोई रास्ता है क्या उस पर कोई हमारी सोच नहीं है बाबा शामने ये कहा है और हमारी सोच ये है हम सब बढ़े लेके अपनी अपनी तर्क लगाते हैं अगर अंद्भक्ति ही कारण है हमारे विख्राव का तो अंद्भक्ति दूर करने के क्या उपाय है क्या हम विदी पीपुर से जो कार कर रहे हैं कोई अंद्भक्ति मिटाने का कार नहीं है क्या हम कोई संग्ठन बनाके संक्या लामा भी पिस दिन कोई संगठन नई सोचता है अब कर रहे हैं कि अनका इलाइंस की नवबत ही क्या हो है अंद्भक्ति पैदा करना क्या हम दोसी नहीं है हम संग्ठन करता या लीडर सिफ जो हम अलग अलग से क्या अगर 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 करें यह अपना कार करें और उसी में हम भारत के लोगों को बीच में जाएं और साथ ठक पले ही होगी और दूसरा भी कल्व में नहीं दिखाई दे रहा है धन्यवा सर्थ जितने हमारे संग्ठन या जितने पार्टियां जो लोग है हमारे लोगों को जागरू करने के विए उनको अंद भक्ति बनाने में लगे रखते हैं प्रोलम यह प्रियार सब मैं एक में निरंकरी सर्थ की बात का थोड़ा सब मैं भी बीच में थोड़ा सब हम सब की हम तांग खीचने की बजाए सब का हाथ खीचके चले तो हो जाएगा बस मैं जन्रल एक बात कर रहा हूं जैसे आपने पूछा है देखके हम धूप को डिफाइन कर देते हैं कि गर्मी भार बहुत है तो हमारा नजरिया लग है एक जो धूप के अंदर में जल रहा है उसका नजरिया लग है धूप तो वही है सर इसलिए दो डिफरेंट व्यूस हो जाते हैं सामने तो यह होता कि आप कहा से बैठके उस च सब्सक्राइब कर दिया हो इतनी सब्सक्राइब कर दिया हो सब्सक्राइब करो इसमें कुछी रखा है यह सब बेकार है यह के खेवडिया जी यूएस लाज जी इनके क्विश्चन रहे गए हैं कोई प्रसंट नहीं लो आपस में कोई लिकत नहीं है खेवडिया जी अनके खेवड़े जी सब्सक्राइब कर लेते हैं उनको भेज़ देंगे देपाएं देपाएंगे डाक्टर असोक साब से करना चाह रहा था लेकिन ठीक है हम लोग जो है संग से जुड़े हुए लोग हैं और संग का जो है बिलकुल यह दाई तो है कि हम सब जो समाज में वर्ण व्यवस्ता के रूप में जो बाते फैली हुई है उसको जो हम ठीक करके लोगों में बताएं जो समाज में अलग-अलग बाते परचारित हैं और जो गलत असर छोड़ती हैं हमें साइकलोजिकल जो है बैड इफेक्ट डालती हैं उसके बारे में अवेर करना हम सब की फर्ज है तो एक शब्द अक्सर जो है वो मीडिया में भी आता है और हमारे लोग भी उसको इस्तेम करते हैं दलित के नाम से तो मेरा जानना था कि मेरा अपना व्यक्तिगत मानना भी है यस शब्द से हमें परेज करना चाहिए और क्योंकि कोई भी जो हमें एक थोड़ा psychological जो है नीचे ले जाता हो उससे हमें परेज करें। और जो मीडिया में भी छपता है बार-बार उस पे भी हमें विरोध जहताना चाहिए। हमारे जो legal advocates हैं, उनको जो है विरोध करके इस बात को ठीक कराना चाहिए। तो यह मैं मेरा सवाल था और आप में से कोई भी वक्ति जो है मेरी बात का जवाब दे सकता है यह एंडोर्स कर सकता है जह धन्यवाद और जैवी कि अज़िशन दो यूज नहीं कर सकते अब कोई कि इस पर कोगनिसेंस ले या कोट ले या इस पर अब करता है ना इसके में दडल ले से इस्तेमाल होता है अभी पंजाब में यह क्या सारे नेता लोग ओपन लिव बोल रहे हैं मीडिया का अपने आप थोड़ी कुछ बोलती है तारा मीडिया वीडियो सब कुछ है मुख्यमंत्री बने पूरे मीडिया ने जो है गाना गादिया एक स्वर में बिल्कुल बिल्कुल आप क्या है ब्रहम मौणों के ब्रोद में कोई हमारे बोलते हैं तो ब्रहम मौणों अफाइयार करा देते हैं तत्काल नंद के सोब अगेल सर्कोट जो है तर पर्यार सार मीटिंग रोज चलनी है समय देखने घड़ी देखने सब्सक्राब होगा जब भी छोड़ देंगे दूसरे लोग आ जाएंगे जो जाना चाहता है जिसका खराब और चले जाएंगे यह क्या जवाब है यह कौन सा जवाब की बात कर रहे हैं कि बात कर रहे हैं अभी हम सब्सक्राइब कर रहा है हम सबालेंगे सब्सक्राइब आप चिंता मक्त रहें हम 24 घंटे जगने वारी वेसलाल जी अब बदाए सब्सक्राइब इसे अब बी काफी देर से सेल्फ डिफेंस और आर्म से बात हो रही है तो मेरा मानना है कि इसादि एक तरफ अगर पांट सो लोगों का स्थांग है और दूसरी तरफ दो आर्मस वाले विक्ती यों तो क्या वो इस मान्निक यस्तिती में होंगे कि उन पांट सो लोगों पर फायर कर मुझे इशा लगता है कि वो इस मांतिक स्थिती में कभी नहीं आ पाएंगे कि वो पांसो लोगों पर फायर जोगते क्योंकि उन्हें पता है कि उनके पास मैंने बहुत सारी पिच्चर देखी हैं इंग्लिस मूवी देखी है उस में जैसे आता है वो हतिया चोड़ों के भाग जाते हैं या वही करें सर्ण में जो सकती है वो उसको मालूम है कि वो फायर जोके गा तो उसके पास दस ही गोलिया है जैसे दस गोली खतम होगी तो फिर को 500 लोग क्या करेंगे उन दोनों का तो इसलिए संग से कोई निट आएगा संग कि सब्सक्राइब ना चाहिए संग से ही हम सब लोग offensive हो सकते हैं defensive में यह defensive हम सबको आफेंसिव होना पड़ेगा और आफेंसिव जभी हो सकते हैं जम संग में आएंगे आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा सिर्फ आप एक जुठ हो जाएए कोई आफेंस करना ही आपका संग में होना ही अब वह तो है वह तो है लेकिन उदर से भी मजबूत है लो हर्ज क्या है लो हमें अना ही डिफेंस है अपना लो दाग साब कर बिस्तर लगा दो और इनको जो ज़्यादान के जाएगा अब लो पैंदे जेक हो रहे है अरि यह अब आप बिस्तर आप बागी बच्चों के दर भेज़ दो सबको डॉक्तर शोक साब की एक बात बहुत अच्छी लगी मुझे कि उन्होंने एक बात जो कहीं है कि कहीं पे भी अगर ऐसी बात लेखनों के मिलती टोक ना जरूर हर कहीं जहां पर जो बेखती हो उससे सिती में टोक जरूर देजिए प्रकाशी आपका फोन नंबर चाहिए वो टेक्स मेसेज किया है बहुत बार मिलने मिलाने उसमें से आपका नंबर बोल सकते हो जी जी पॉल देता हूं 94162 94162 28681 सब्सक्राइब नोट कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं को थेंक यू नमस्कार प्रिस अब बताएं अब जीरो और क्या और सर्पर अब मुझे भी सर्माओका मिलेगा थोड़ा आप अपना क्रिश्टिन बोल दो क्या है हाँ अब को सब्सक्राइब यह मैं जानना चाहता था यह डाक्टर बीपी असोग साथ अभी कहां पर पोस्टेड है और किस पोस्ट में हैं वह यह चट्वाक्स में नंबर है बात कर लीजी लेके है लक्णू कोर्टर में है लगें है लग्णू मे लग्नू में ऑवास है अट्टा का जो नएटकॉर्टर पना है उसमें चले जाना पूछ्च्ट्ण ना किस से वो छोड़ी आएगा आपको बहुत बड़ा कमरा है सो आती मिया तोंसमें अ शनलां लग्णू में पोस्ट पर आएंग एडिशनल एस्पी है आदरी अच्छा आप थूड़ा सा इसली जानना चाहता था ना कि वह डाइक्ट पीएस तो नहीं है क्या नाम प्रमूट जा आधी टेट मैंनों एस्टेट्पीएस या स्टेट पीएस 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 हैं अच्छा यह अपना रेलवे में कई वर्षों से 22 साल से डाक्टर अंबेटकर जिनती मना रहा था तो एक वार इनी को डाक्टर बीपी असुक साब को चीट गेस्ट में बुलाया था परियार साथ करना जिरो आवर करते हैं कर देते हैं होस्ट अपने क्या नाम करना इसको बंद और वह जो रिकॉर्ड हुआ ना देखना सबकी डिमांड थे कुछ से दिराजी रिकॉर्ड आपके वहीं होगा कल यूटूब पर मिल जाएगी सबको कोई भी रिकॉर्डिंग का किसी को चाहिए तो वह यूटूब पर होती है वीदा पिपल का यूटूब चैनल है उस पर मिल जाती है सब सर जी मैं निवेदन करना चाहूँगा सुधेद आज इस सिंग्चर से मैं मैंने कई बार हैंड रेस्व किया और में अपनी पुछ रखना चाहता था बोलना चाहता था लगिन हमारे आज के होस्ट है को होस्ट है अमारे परिहार जी सायद मेरी बात को ध्यांत से सुनाने तबज्जो ने दिया कोई नहीं पर्यार साब अगली बार बात कर लेंगे अपनी कोई कर नहीं सभी को हमारा नमोगत है नहीं वो मुझे लग रहा है डट साब आपकी बात इसलिए नहीं होती कि आप हमेंसा फोन पर रहते हो जब भी फोटो आता है तो ऐसे लगता है वह सर फोटो वह सर फोटो लगी है टेली मेडिसिन जब कोविड में सुरूआ था उस समय का फोटो लगा दिया गया वह हमारे किसी जो हमारा कंपूटर अपरेटर है उसने जो आईडी बनाई है तो वह सकते है कर लो साथ प्लीज कर लो समते हैं लड़ सा वंलो disruption के रीए नहीं नहीं सद्सका मतलब बात है अम सुलाने के लिए सब त्यार हैश्य कर लिए कोई सरगी मेरा जैबिन जो भी हमारा परिवार जो संग है वीद़ पीपुल सभी को हमारा नमौ बढ़्दार जैबिन और इसमें आज के जो हमारी जो जो आज से रिशता बहुत अच्छा रहा बहुत अच्छे लोग जुड़े सब बहुत अच्छे विचार रखे और जो बात चली संग की संग है सक्ति की आपने बहुत अच्छा बोला बहुत अच्छा कहा कि जब एक चीज मैंने पहले भी कही थी शायद आपको ध्यान होगा मेरी बात का कि हमारे जितने भी संगठन है जितने भी संगठन है CST, OBC के जो भी हमारे सुद्र समाज के हैं जितने भी हैं तो ये सब संगठन जब इनका मोटो एक है तो इसको इन सबको एक मंच पर लाने के लिए भी एक हर मीटिंग में चर्चा जरूर होनी चाहिए कि सब एक मंच पर क्यों नहीं आएं तो क्या ऐसा तो नहीं है बाबा साहब कि नांधपूर से शुरूआथ की वही नांधपूर गुरू के रूप में हमारे समाज में लोगों को दिख्वुनित कर रहे हैं। यह संग्ठन खड़े भी सोचने के जुर्वित है। यह हखिकतं ह नहीं यह जाने और नहीं है। वो राजनेतिक बेक्ति भी हो सकते हैं वो धार्मिक बेक्ति भी हो सकते हैं वो किसी कहीं कहीं हो सकते हैं कर रहा हूं अपनी इसतर पर आपके निर्देश्टों का पालन हो रहा है योगदर जी जी यह नहीं युद्धी युद्ध आपको नमबार लेलो आप आपको फोल्ड़ेंसर में काम कर रहे हो तो अलीगड़ है किता दूर महां से तो थोड़ा सा प्रवाइब कुछ लोग और भी है एक इंजिनियर विजय विजय है कि वो कह रहे थे कि मुझे बताना क्या काम करना है तो नंबर भेज दूँगा आपको कि याई अविजय के अपने लोग जिले के मैं लग बगद 50% लोगों से दो दो महीने में ही मिल मैं लोगों को अ कुछ कर रहा हैं लोगों को सन्ग से जोड़ने के लिए मैं पूरी तरीके प्रयाष़त्रत सब को जोड़ रहा हूं इस परिवार से मैं जोड़ने के लिए हर संबब पुरा कोसिस कर रहा हूं लगा हूँ परियार साथ प्रदेश की जो मिटिंग लगेगी न उसमें क्या होते एक घंटे की जो एंकरिंग है अगर आप सब की जाज़त हो तो मैं आप से चुटी ले लूँ जी बिल्कुल अपने इस ताइम में भी तो आप लोगों को बहुत बहुत है आप लोगों को बहुत है आप लोगों की बात मानता हूं लेकर अगर सारे रेस्टी करने शुरू कर दे तो फिर काम कौन करेगा ने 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 आप ते एक घंटे की देश दस घंटे का एनरजी देदे की बात में जी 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 तो मैं सभी सभी को आपको आपको बैसा आओ ऑस्टेलिया की और क्या वोलते है उधर UK की मीटिंग सेट अप पर लिए ठीक हो नमा पुद्दा जैभी मां नमगा जैविम सभी को सभी को दमरात्री जैविम नमगा थेंक यू है यह तरिक यह बालचंद बॉजी शाटरें पी से हैं बालचंद बॉजी तरा इस अधर शुरू आपके आपके सागर बहसं है आप लोग यहां हमें जैसे सुनने में आया है कि कुछ लोग बीडी पीपते हैं देखो ऐसा है बीडी या सिग्रेट जो भी है इस तरीके का धुमरपान हर तरीके जास्तारे पेट्रोल कम्पों भी लिका हुता बहुत बड़ा-बड़ा बिल्कुल नहीं करना है आपके हित्म साथ डूड़ी पर रहे हैं वह बालचंदी आपके सागर में क्या चलना है कुछ वीड़ा काम सुरू हुआ अभी तो नहीं हुआ है अच्छा आपको पूरी समझ में आ गई है ना कोई अगर कोई पसंद पुछे जवाब देतो होगे ना वीड़ा के वारे में हां हां सर लाने का प्रियास किया आरपी कुर्मी शाव लेक्चरा रहे हैं जो अभी छतर पुब्बु जुड़े भी कल मुझे बता रहे थे कि वो काफी दिन से मीटिंग अटेंड कर रहे हैं और डाक्टर वीड़न सिंग में सेनिया है हमारे विश्युद्यालाय में वो स्टी स्टी कि वो आए कि नहीं कोई बात नहीं वो हो यह दू तो मेरे पास है सर राजकुमारी मैं को मैं अच्छी तरह से जानता हूं क्योंकि मेरी और उनकी मुलाकात एम टॉंटीवन एक और ग्रुप है मतलब हमारा जो काम कर रहा है में मुमेंट 21 जसमें पहले राजकुमारी वंसल मेडम भी थी तो उनको मैं परिचेतू कई वार कॉल किया था तो उसमें माइक्रो करन पड़ता था वो काम मैं देखता था उसमें तो आप एक काम करो योगंदर जी आप इनका नमबर लिख लो क्योंकि मैंने वह बात नहीं होगी तो फिर बात बनी नहीं हुआ जी सर मैं चैट वॉक्स पर डाला हूं वैसे मैंने भी डाला था कोई बात नहीं करेंगे कि देंडर परसाद जी बेंडल पश्चिम बंगाल से प्रसाद जी आपको देशाद मुद्धाय जैभी म सब समझ में आ रहा है आपको जी जी सर्व यह सत्वान जी अरहे हैं पछी मंगाल में हैं यह सत्वान जी हमारे पूछ लोगों से मिला हूं बाचित किया हूं आज भी बताने में बताने में परशानी महसुस तो नहीं हो रही बताने में लोगों के प्रसंद आते होंगे कुछ प्रभावित होते हैं क्या है कि बहुत साथ लोग इखटे होते हैं प्रभावित होते हैं कर जो लोग समझ जाएं वह ज्यादा असदार होते हैं जी कर दिया था इसको और लिंक भी दिया तुमको लेकिन अपने वह रिलेजिक आये हुए है तो साथ का में आये हुए है थके हुए ना क्या बाल्चन पिंगोलिया जी नहीं जोड़ता है ने एक नुट बाल्चन क्या कि या जी तो नहीं सर्फ में आप एक काम करो प्रसाजी से ना कॉंटेक्ट में रहूं रहूं अब एकवार उनको के वारे में कुछ हो और वह वह कुछ लोगों से बात कर रहे हैं अगर वैसलिख कर रहा है तो आप उनको जान कर देते रहना जी आप ब्रचन्दर जी परसाजी जोड़ते हैं आजकर आप अपना नमबर देतो बालचंद पिंगोलिया जी को यह राहिस्थान से हैं और यह पूरी अच्छी तरह समझ गए और यह लोगों को लेंगे आपको चूर्मा बाठी के एक साथ आप आप नमबर देतो अपना उनको छोड़ दो वह बात करेंगे आपको इसके पहले मैं छोड़ चुका हूं सर फिर्मियम मैं छोड़ देता हूँ आज छोड़ दीजे छोड़ एक डेट रखी वेस बार मैंने मीटिंग के लिए डेटो स्टेट नहीं आ रही है ना जिनके कम ए रिप्रेजेंटेशन पंगाल इस्टन स्टेट स्टाइश थाइस तारिक है यह होगा सर वह का अभी वह लगे अपक्छा है पर देकिन होंगे जुड़ेंगे लोगा लोग में द्वियास तरह जुड़ेंगे लगे लक्षमन लक्षमन बबाल के जी हैं क्या ओलाइन दो दखाए दे रहे हैं लक्षमन बबाल के जी मुकेस कुमार जी बारे बचके एक मेंट हो गया दिन बदल गया मगर अभी भी हम पैतालिस लोग है तो हमें पता है कि हमें कितना काम करना है मेरे खाल में मीटिंग का एंड करें हम तो आगले दिन आ गया आज फिर मीटे के सामको कल ट्रेन में रहूंगा मुंबई जा रहा हूं कल जितना पॉसिबल है नेटर करेंगा तो जॉइन हो जाओंगा ठीक है और ये शरत मोरे सर डॉक्टर शरत मोरे सर है आप सो तो कर रहे हैं मोरे साब कमल कि सब्सक्राइब है डॉक्टर शरत मोरे जी सुदिर सर वह आज जो बात चली बीपी असुक साब ने जो बताई थी जी मेक्रो और मैक्रो डिस्परेटी बहुत सारे डिस्कस हो रहे थे वही जैसे हमारे यहां जैसे की मेडिकल में प्रोफेस्ट में जो एमर्जेंसी क्रिटिकल केर टेक्निशन की पोस्ट होते हैं मैंने अपोज भी की थी इसमें की 5 पोस्ट निकाला हर कॉलेज के पिछे त तो पाँच पोस्ट में तो कोई मैं बनता हैं तो मैंने पॉझ भी बहुत थी जब से रोश्टर चेंज हुआ है त अब से जब्सेटर चेंज हुआ मैं हरियाना के एक बड़ी अजीब माइक्रो कॉंसे कब से चल रही है हरियाना में आपको पता हुगा क्लास वन टू में रिजरेवेशन लागूई नी करी आज तक और वहां शर्विसेज जैसे दो साल पांच साल बाद में निकालते हैं तो वही बात है उसमें अगर वह हर साल या दस तो पांच साल में पचास निकालते हैं फिर रह जाते हैं अगर हर साल भी निकाल लें तो लास्ट में नौवा दस्वा या जो भी है ऐसी बीच बीच में आते रहेंगे यह ऐसे चलती रहती है सारी यह भी आपका कहना वाजीब है सब परन्तु अभी सब्सक्राइब यह हाल है कि हमारे पूरे एस्ट के लोग है प्रमोशन में मतलब विदावुत रजिवेशन भी हमको प्रमोशन मिलना है परन्तु वह जान बुच्के नहीं कर रहें वही बाद में आट लोगों का प्रमोशन था आहे इसमें छे लोग एस्ट के थे दो साल लगा दी है जब ला नमबरा से बन कर देखे एक का मौर और एक का मरो हुआ है बड़ा कमाल का यह राजीव गांदी ने जब ड्राइब जलाए थी उसके जितने लोग थे वह सब तॉप पॉजिशन पर आगे पॉजिशन पर ऐसे आए कि तॉप पॉजिशन पर चार चार लोग एक साथ अपने प्रमोशन में सभी डिपार्टमेंट में अभी सेस्टी के लोग है ज्यादे तरह और हमारा डीवी भी सी का क्रेटेगरी का है पर वो हमारा हमारा जो लिखता है वो खा कर दिया मैं जगड़ा करने चला गया तो वह बोले कि यार मैं तेरा का प्लस करूंगा तो लोग क्या बोलेंगे कि इसने इसका कर दिया अगर आप नहीं करोगे तो दुसरा तो करेंगे नहीं पर वो बंदा अपने कर्मों का फल भोगा और वो बरकास भी हो गया उनको आउट शारे सर में सियारी लिख रहा हूं देखते देखते तो इतना बड़ा सियार लिखा मैंने आज लो सब्सक्राइब करते हैं आज कोई हमारा सपोर्ट करता है तो दूसरा बोलता है यार तो अपना आज में करना है तो पर दंतु जब उनके लोग आते तो कोई ये बात होती नहीं है कि इसके लिए तो धंब चाहिए हमारी राग च्च दो सच्चे मोह च्चा पान वुद केते हैं कि अन्हीं कर दिया आपके लिए नहीं हुं बदारें सबसे पहले तो मानुवेरा कांशिवांड ठीक पर आपको सभी को नामान और हम सोच रहे थे कि आप लोग सा इसके बारे कि अच्छा प्रोग्रम हम भी थोड़ा लेट हो गाए हम भी थोड़ा काम नवेदन करें कि हमारी जमीन जो है जो सरकारी जमीन हमारे पास दे दे तो बड़ी अब आता है तो उसके उपर थोड़ा पारकाउट करते रहें ते वो और अभी महाँ पर लोग सोगए तो हम आपके साथ आए हैं तो बड़ी है कि हम लोग एक साथ काम करेंगे और ज्यादा से ज्यादा लोगों को लेकर एक प्रेट परम के उपर कठे होंगे तो अच्छा रहेगा जैसे आप लोगों ने बोला हुआ लिका हो के इन्टरनेशनल जो है सबी लोग एक साथ जुड़ें तो बड़िया रहेगा तो हम इसको पर प्रेयास करेंगे जरूर जोड़े जाएंगे हमरे कपी तदरू प्लाल करीश से भी है तो भी हम तोड़ा जानना चाहेंगे जो भी हमरे साथ जुड़े है तो नहीं कह रहा है कि अपा लेट भी काप्योगा है ठेक्ट्यू आपका जैभी नौबदाए जैभी नौबदाए सर पहली बारी आपके साथ जुड़ा हूँ हम रवी ने बताया थक के हमारे जो समाज के वह सभी स्टेकर्ट्ट्रों से कर ना चाहते हैं मैंने भी सोचा चलो बात सुनते हैं और काम जो हमारे सभी वाईयों को कठे होगे करना जाए हम भी हमके साथ जीतना हो सके करेंगे और साथ बड़ी खुश होई आप से सावी भाई वे मेंसे मिल कर और आज साहव कांशीराम जी का परीन दों को जठी है और मैं और हम ग्रेश की तरफ से साहव कांशीराम जी परीन दों करदा जी सारह भाईयों के बचार सुनते जाएंगे और फिर आपनी बात आगे बढ़ाए जाएंगे बढ़ाएंगे और इशी के साथ मुझे एक फुशी हो रही है आपके साथ जुड़ने के लिए आपका वेलकम है स्वागत है यहां पे इस प्लेट्फार्म पे और आपका नंबर चैट बोक्स में भी थोड़ा छोड़ दे तो ठीक रहेगा या बोल दे आप ठीक है नंबर नोट कर लेंगे बोले साथ इस चुनगूरिया सब है एक मिनेट एक मिनेट जी अपना नंबर बोल दे आप नोट कर लेंगे नंबर बोल जीरो ठीक विंट अराम से बोले जी ग्रीज का कोड़ा जी डवल जीरो ठीक बोले सब मेरा जो नंबर है 6979 ठीक है साथ की एट टू जी टू वन जी फाइव सेवन जी फाइव सेवन ठीक है साथ मैं भों 0030 जी 6979 जी 82 2157 जी सार थेंक्यू थेंक्यों sir श zenक बिजन दंदन जी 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 आपका भाकषां नभर नहीं ये बास दिआता दो थेंगा वो मंग रहे हैं आपका नंबर जी-जी मेरिमेरेगन मेरी tourists ron जी बुरी नाइन एड टू नाइन सिक्स मैं आपको मिस कोल दे रहा हूं सर तो कि से थैंक बारे बज के बारे मिट हो गए सब को जैने आज साम को फिर्म मिलेंगे आज बज़े अगली निपिंग में जब और हो से आंकरिंग करा नी तो सर पहले से बता दीजेगा सर मुझे थे परियाद ही आपको फॉन करेंगे जी सर अजी फॉन करके बताएंगे आपको जचा बता दो Online सब्सक्रण सब्सक्रण सर सबको सब्सक्रण सब्सक्रण यह तर जेविंशार धमराती है मेरे वे नमबर नोट गिलिया मैं जैपूर देवे राद पामिया कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल